नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं CA Sankalp Kanstiya, स्वागत है आपका इस नए सेशन में। And FOREX:FATE OF FORWARD CONTRACTS से अगर आपको डर लगता है then this video is for you. अगर आपको आता है बट प्रैक्टिस चाहिए then this video is for you. अगर एक इजीएस्ट लॉजिकल वे में समझना है फिर से then this video is for you. Like कर लो, शेयर कर लो एंड अपने पास सेव कर लो, बिकॉज ये आगे भी आपको काम आएगा। थोड़ा लंबा वीडियो बनेगा बिकॉज बोलते हैं ना there is no shortcut to success. So logically जाएंगे, आराम से समझाते हुए जाऊंगा एंड मजा आएगा। फॉर श्योर एट मार्क्स का सम आ सकता है इसमें से। मुझे ऐसा लगता है कि इसमें से ये बात बोल नहीं सकते बट, uh, कुछ सिंपल सम आएगा, बट अगर वो सिंपल सम करना है सॉल्व तो उसके लिए आपको लॉजिक्स तो आना चाहिए ना। ये हमारे स्टैंडर्ड कॉस्टिंग के जैसा है। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग में इंस्टीट्यूट ट्रिक करती है, इजी क्वेश्चन पूछते हैं बट पब्लिक ऑप्शन में छोड़ देता है, उनको पता ही नहीं चलता ये तो इजी क्वेश्चन था। वैसे ही फेट ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट के साथ है, do not leave it in option, do it properly. And जब आप लॉजिक माइंड अप्लाई करके करेंगे ना, trust me it is going to be manageable. Plus मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं बहुत सारी चीजें। जी हाँ, तो ये जो मेरे नोट्स होंगे वो plus magic book, guys magic book में मैंने इसके सब आप लोग को बता दिया कि कैसे इसको फटाफट वे में we have to get it done. So ये आप लोगों के साथ आ जाएगा। So we will be discussing all of this as well and that's how it is. बाकी आपको कुछ चाहिए, कमेंट बॉक्स इज ओपन। कैसे लग रहे हैं रिवीजन लेक्चर्स, ये सब जो मैं कॉन्सेप्ट के ऊपर बना रहा हूँ, beat chai with AFM, let me know. And जितना आप लोग बोलते जाओगे उतनी अच्छी अच्छी चीजें आते जाएगी। चलो फिर without wasting any time let's get started. देखना एंड तक, बिट्स एंड पार्ट्स पे देखना जैसे भी टाइम मिले, बट डेफिनेटली एग्जाम के पहले दो तीन बार इसको व्यू कर लेना। स्पीड पे, स्टार्टिंग में थोड़ा स्लो पे, बाद में स्पीड पे, as you are comfortable. But एक एक कॉन्सेप्ट जितने भी ICAI के सम्स है ना, मैंने सारे के सारे सॉल्व करवा दिए। All ICAI sums solve with concept relating to fate of forward contracts. बोलो और क्या चाहिए? यही चाहिए। Done. So let's let's start on that positive note guys. Okay, let the game of fate of forward contracts begin. और हाँ, मैंने ना करेंसी ऑप्शंस भी डाला। ये तो फॉरेक्स में दो ऐसे कॉन्सेप्ट्स है जो लंबे हैं थोड़े, बट अगर आए एग्जाम में तो इस पार या उस पार, मतलब फुल मार्क्स मिलेगा, क्योंकि अगर आपको पूरा आता होगा तो, और नहीं आता होगा तो पूरा ही जाएगा। मुझे कमेंट करके जरूर बताना दोनों पूरे के पूरे तरह से आपको समझे कि नहीं। That is what I want from each one of you. भारी मोटिवेशन मिलता है ना यार हमारे को भी, कुछ अच्छा करा है, आपका रिवर्ट आया, हो गया अपना काम, राइट? बस दैट्स हाउ इट वर्क्स। चलो स्टार्ट करते हैं।
ओके, तो सबसे पहले समझने की कोशिश करेंगे अपन कि यार ये फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स क्या होता है and fate of forward contracts कहां से आया है। सो देखो, if you are a importer or an exporter or anybody who is dealing in foreign currency, हो सकता है आपने फॉरेन करेंसी का लोन लिया हो, सकता है आपने फॉरेन करेंसी में इन्वेस्ट किया हो, तो या तो आपके पास इंटरेस्ट आने वाला हो, प्रिंसिपल पेमेंट आने वाला हो, इंपोर्ट किया हो किसी चीज का, एक्सपोर्ट किया हो, तभी भी आपको फॉरेन करेंसी की जरूरत लगेगी। बट आपको रिस्क चाहिए ही नहीं, क्योंकि आपके पास जो पेमेंट आने वाला है वो आज से तीन या चार महीने बाद आने वाला है। हो सकता है आपको जो पेमेंट करना है वो आज से छह महीने बाद करना है। Now, in both of the situations, there is a currency risk which is involved and आपको कोई करेंसी रिस्क चाहिए ही नहीं, तो आप उसको हेज करने की कोशिश करोगे। हेज करना, करेंसी को हेज करना मतलब करेंसी रिस्क को हेज करना मतलब उसको मैनेज करना। तो वो मैनेज करने के लिए you will enter into a forward contract. इतना अपने को बेसिक पता है, तो वो पहले मैं लिखवा देता हूं। तो मैं अपन लोग ने लिख लिया कि भाई करेंसी रिस्क हेज या जिसको अपन बोलेंगे मैनेजमेंट टूल, क्या है? मैनेजमेंट टूल है कि मैं एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करूंगा। तो इससे क्या होगा, I know कि बॉस आज से तीन महीने बाद, चार महीने बाद जब भी मेरे पास पेमेंट आने वाला है या मेरे को पेमेंट देने की जरूरत है, वो टाइम पे मेरे को क्या रेट से मेरा फॉरेन करेंसी पे करना है या रिसीव करने वाला हूं, वो मुझे अभी से ही पता है। That is what foreign forward contract is all about, right? So currency risk hedge या मैनेजमेंट टूल जिसको अपन लोग बोलते हैं, कैसे ये करेंसी रिस्क को मैनेज करता है by entering into a forward contract. जैसे ही मैं एंटर किया फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में, मेरा currency rates are freezed for a date in future. So forward contract से क्या होता है, currency rates are freezed for a date in future. हाँ सर, एकदम बराबर। बस तो क्या होगा, क्या होगा तो सर जो भी इंपोर्टर है, सपोज अपन बैंक है, ठीक है, अपन बैंक है करके, अब अगर अपन बैंक है तो हो सकता है कोई इंपोर्टर आया हो, अपने को बोलेगा कि यार मेरे को आज से तीन महीने बाद डॉलर का, फॉरेन करेंसी का जरूरत लगेगा, मैं तीन महीने बाद आऊंगा, अपना रेट फ्रीज कर लेते हैं, one dollar equal to rupees eighty five, आप मुझे तीन महीने बाद डॉलर दे देना और मैं अपने जो एक्सपोर्टर है उसको भेज दूंगा, या वाइस वर्सा। कोई हो सकता है एक्सपोर्टर अपने पास आए, बोलेगा यार मेरे को है ना पेमेंट आने वाला है, आ, मेरे को जापानीज येन में पेमेंट आने वाला है, जापानीज येन मैं आपको देके रुपीज ले लूंगा एंड जो अपना रेट है उसको फ्रीज कर लेते हैं अभी से। वेरी गुड। सो अपन बैंक है and we are डन, हमने उसको बोल दिया ठीक है हम इसका एक एक्स परसेंटेज मार्जिन का लेंगे और उसके लिए उतना कॉस्ट हो गया, उतना अपना इनकम हो गया, and the matter is over. But it is not. Life इतना सिंपल होता तो क्या चाहिए था? अगर लाइफ जेन्युइनली इतना सिंपल होता तो कोई लॉ बना ही नहीं होता, ना कोई क्रिमिनल लॉ बना होता, ना कोई और लॉ बना होता, है कि नहीं? तो लाइफ सर क्या कॉम्प्लिकेशन है यहाँ पे बताओ। अरे हर चीज में कॉम्प्लिकेशन है और इसीलिए तो प्रोफेशनल्स का जरूरत है। यहाँ पे अब होगा क्या, एक तो सीधा साधा आदमी जो आएगा और बोलेगा कि चलो जो भी फॉरवर्ड रेट अपना फाइनल हुआ है उसको अपन लोग फाइनल करते हैं एंड उतना आप मेरे को पैसा दे दो या पैसा ले लो, जो भी अपना सिचुएशन है। वो हुआ एकदम ऑप्ट तरीका कि उसी दिन पे for a date in future, तो वो जो डेट डिसाइडेड है उस दिन पे इंपोर्टर एक्सपोर्टर आया, जो ट्रांजैक्शन का हम लोग ने फ्रीज किया था करेंसी रेट्स वो हमारे पास से वो लेके गया। मैटर क्लोज होता नहीं है, नौ सिचुएशंस बन जाती है मजाक मजाक में, एंड बस इस कॉन्सेप्ट के थ्रू वही सिचुएशंस अपने को समझनी है जो आईसीएआई ने, मैंने नहीं, मैंने तो यहाँ पे अपने Magic बोक में बताया, जो आईसीएआई ने बहुत ही ब्यूटीफुली यहाँ पे कन्वे की है कि हाँ वो आएगा, मेरे करण अर्जुन आएँगे, बट इतना इजीली काम नहीं होगा। करण अर्जुन आए तो ठीक है, करण अर्जुन आए तो ठीक है, तो मैं उनको उनका जो भी काम है डिलीवरी कर दूँगा या ले लूँगा, फॉरेन एक्सचेंज का जो भी है कर दिया। ये एक सिचुएशन सबसे बेस्ट सिचुएशन है लाइफ में। अगर यही हो जाए ना, हर इंसान ऐसे ही सोचना ऐसे ही काम करना चालू कर दे तो सब खुश हो जाए, बट ऐसा होता नहीं है ना। ओवर थिंकिंग, कहीं पे कहीं पे कुछ गड़बड़, कहीं पे कोई कॉम्प्लेक्सिटी, एंड सारा गेम खत्म। बाकी के आठ चीजों की वजह से बना है ये कॉन्सेप्ट जिसका नाम दिया है FATE OF FORWARD CONTRACTS, जिसका नाम दिया है FATE OF FORWARD CONTRACT। मतलब अरे ओ सांबा, अब तेरा क्या होगा? सरकार मैंने आपका नमक खाया है, सो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अब तेरा क्या होगा, मैं उसको पूछ रहा हूँ। पहला सिचुएशन क्या, वो ड्यू डेट के पहले आ गया और बोलेगा कि मेरे को मैटर क्लोज करना है, मेरे को अर्ली डिलीवरी चाहिए। वो जो डेट है उसके बाद आया कि भाई मैं आज आने वाला था, ड्यू डेट जो था अपना फिक्स्ड, वो डेट के जगह मैं भी बीस दिन बाद आऊँगा, एक महीने बाद आऊँगा। अरे यार, yes, FATE OF FORWARD CONTRACT। मैं, मैं थर्टी फर्स्ट दिसंबर को आने वाला था, नहीं नहीं बट मेरे पास जल्दी पैसा आ गया, मैं अभी फर्स्ट दिसंबर को ही आ गया हूँ, अर्ली डिलीवरी।
कॉल आएगा आपको क्या कि अरे यार मेरे को आगे वाले से पैसा नहीं आ रहा है, मेरे को कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना है। बोला अरे क्या बोल रहा है। हाँ, अब कुछ लोग हैं जो उसी दिन फोन करके बोलेंगे सुनो ड्यू डेट के उसी दिन फोन करेंगे, अरे यार आज मैं आने वाला था अब मैं नहीं आ पाऊँगा, कैंसिल कर दो कॉन्ट्रैक्ट। कुछ दिन एक महीने पहले फोन करके बोलेंगे मैं आने वाला था, अब मैं एक महीने बाद आने वाला था, नहीं आऊँगा, अर्ली कैंसलेशन। कोई फोन कुछ दिनों बाद करेगा जो ड्यू डेट है उसके, लेट कैंसलेशन। समझ रहे हैं आप लोग। कुछ लोगों के केस में होगा एक्सटेंशन, उसी ड्यू डेट के दिन आके बोलेगा कि सुनो ना तीन महीने और एक्सटेंड कर दो, तीन महीने बाद मैं पक्का हूँ, अरे पक्का, गॉड प्रॉमिस, I swear पक्का होगा। Extension on due date. Thirty first December को आने वाला था, फर्स्ट दिसंबर को आके बोलता है सुनो ना थोड़ा और आगे खींच लो ना, अर्ली एक्सटेंशन। कुछ लोग ड्यू डेट के भी बाद आते हैं, लेट एक्सटेंशन। तो ये सब चीजों का अपन क्या करें, and that is what is called as fate of forward contracts. ये अपने को ये सारे सिचुएशंस मेनली पढ़ने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंटली कैंसलेशन वाला, क्योंकि उसमें तो सबसे बड़ा गेम है। And that is what we are going to study here in this concept, fate of forward contract. समझ में आ गया तुम लोग को बेटा क्या क्या पॉसिबल है? सबसे बेस्ट है भाई, आ गले लग जा, नहीं आ डिलीवरी ले ले चुपचाप, नो टेंशन। बट कुछ होते हैं लोग जो बोलते हैं नहीं मैं नहीं आता जा, कैंसलेशन। कुछ लोग बोलते हैं अरे मैं आने ही वाला था यार, बट अब तबीयत खराब हो गई, वो तो कुछ टाइम बाद आऊँगा, चलेगा क्या? वो होते हैं एक्सटेंशन वाले। ये अपने दोस्तों की तरह है, गोवा का प्लान बनाया और गोवा का प्लान एग्जीक्यूट किया, फर्स्ट सिचुएशन। बट ऐसा होता नहीं है ना। कुछ लोग फोन करके बोलते हैं कैंसल, कुछ लोग फोन करके बोलते हैं सुनना अभी मम्मी मना कर रही है जनवरी में जाते हैं। कुछ लोग कुछ अपना बहाना बनाएँगे, कुछ अपना बहाना बनाएँगे, बस फेट ऑफ गोवा गया छपा, है ना। समझ गए आप लोग, कनेक्ट कर पा रहे हो? ठीक है। अब अगर डिलीवरी हो गई तो सबसे बेस्ट है ऑन ड्यू डेट, बराबर है। गोवा का प्लान बनाया और गोवा चले गए, बट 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 अमूमन ऐसा होता नहीं है, अमूमन ऐसा होता नहीं है। एटलीस्ट मैं बोलता हूं कि कुछ अच्छे दोस्त है जो फोन करके बोलते हैं सुनना एक महीने बाद नहीं जाना है, आज का आज ही निकलते हैं, उसको बोलेंगे अर्ली वाले, उसको बोलेंगे अर्ली डिलीवरी वाले, बराबर है। कुछ लोग गोवा का प्लान क्या कर देंगे, लेट कर देंगे। कुछ लोग लोग गोवा का प्लान क्या कर देंगे, लेट कर देंगे। समझ रहे? अब इनको और बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ना है अपने को, don't worry, but just trying to tell you that क्या क्या पॉसिबिलिटीज है।
अब ये जो अपन पढ़ रहे हैं, ठीक है ना, ये जो अपन पढ़ रहे हैं, चलो ये मैं पहले एक बार कंप्लीट कर देता हूँ। सो ये एक हो गया। फिर अगर कैंसलेशन हुआ तो वापस से कुछ लोग उसी दिन पे आके बोलेंगे, ए सुनना मैं गोवा नहीं आ सकता, पापा ने मना कर दिया, पढ़ाई करना है। कुछ लोग, बराबर है कि नहीं, कुछ लोग बोलेंगे, पहले ही बोल देंगे आके, नहीं हो सकता यार, नहीं होगा, बहुत सारा पढ़ाई करने का है, सीए का एग्जाम है, नहीं पढ़ने का है, तो अर्ली कैंसलेशन, लेट कैंसलेशन, सारे पॉसिबिलिटीज है यहाँ पे। कुछ लोग आके बोलेंगे अर्ली कैंसल, कुछ लोग बोलेंगे लेट कैंसल, और यही सब में है कुछ एक कॉन्सेप्ट जिसका नाम दिया है फडाई ने। फडाई कौन है? सब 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 बता रहा हूं, ऑटोमेटिक कैंसल, ऑटोमेटिक कैंसल, यानी यहाँ पे थ्री डेज का सिस्टम क्या है सब बताऊं। और फिर एक्सटेंशन, सुनना ये महीना नहीं पॉसिबल है, अगले महीने चले क्या, है ना, एक्सटेंशन उसी ड्यू, ड्यू डेट पे आके अगर उसने बोला तो, या फिर अर्ली या फिर लेट। देखो मैं नहीं बोल रहा हूं, पूरा का पूरा तुम लोग को आईसीएआई के मॉड्यूल से ही बता रहा हूं बेटा। तो दो तीन चीज यहां भी पॉसिबल है। क्या है पहली चीज पॉसिबल? हाँ, extension on due date, early extension या लेट एक्सटेंशन। समझ में आया? और ये सारी चीजों में आपको फॉलो करना है इन सब के माई बाप को, जिसका नाम है FDAI, foreign exchange dealers association of India, FDAI. क्या हो रहा है वो बोला? Foreign exchange dealers association of India. समझ रहे हैं? अब इसके कुछ तौर तरीके हैं, उस तौर तरीकों से ही अपने को fate of forward contract decide करना है। आप।
सो, अब यहाँ पे ध्यान रखना, जैफा जैफा फेडाई बोलेगा वैफा वैफा ही करना है। फेडाई ने क्या बोला है वो मैं आप लोगों को सब अभी बताऊँगा। एक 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 पॉइंट टू पॉइंट अपन लोग लेते जाएँगे, जहाँ जहाँ पे जो चीज इंपॉर्टेंट है सब आप लोग को स्टार्टिंग एंडिंग बताऊँगा मैं, ठीक है। So this is called as fate of forward contracts developed by FEDAI, जहाँ पे उन्होंने कुछ रूल्स सेटअप किए हैं, उस रूल्स को अपने को फॉलो करना है एंड सम को सॉल्व करना है। कुछ जगह पे अपने को खटकेगा कि यार ये क्या बात हुई, इससे तो बेटर ये हो सकता था, बट रूल्स आर रूल्स। अगर बोलते हैं ना एक तालाब में रहना है, देन इन दैट केस मछली से बैर नहीं कर सकते। मतलब आपको अगर फॉरेन एक्सचेंज में एज अ डीलर बन के रहना है तो फडाई की बात माननी पड़ेगी, फुल स्टॉप। समझ गए आप लोग? यस सर समझ गए। तो क्या है फडाई के रूल्स, वो सम टू सम अपन लोग देखते जाएँगे, जैसे जैसे सम आते जाएगा मैं आपको बताते जाऊँगा कि देखो यहाँ पे फेडाई ने ये बोला है, यहाँ पे ये फडाई ने बोला है, एंड लास्ट में एक कंपाइलेशन कर लेंगे जो ऑलरेडी है ऐसे तो मेरे पास, बट फिर भी आप लोगों को मैं बता दूँगा सम टू सम कि भाई देखो ये सिचुएशन अपना हुआ है कि भाई डिलीवरी ऑन ड्यू डेट पे क्या, और, uh, अर्ली डिलीवरी पे क्या, लेट डिलीवरी पे क्या, ऑल ऑफ दैट। समझ में आ गई बात है एवरीबॉडी? बस यही है आपका फेट ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। अब मैं यहाँ पे सॉल्व करने वाला हूँ ICAI के सारे क्वेश्चंस। ICAI को ही अपन ओपन कर लेते हैं, सबसे बेस्ट बेस वही रहेगा अपने लिए। Let's open that and let's start with that. So यहाँ पे ये क्वेश्चन से स्टार्ट होता है। सबसे पहला simple and straight forward, life अगर एकदम अच्छी हो तो डिलीवरी ऑन ड्यू डेट हो जाएगा, ठीक है, ये सबसे बेस्ट है, ठीक है। अब On 1st June 2015, the bank enters into a forward contract for 2 months for selling US dollar 1 lakh. Bank has entered, ध्यान रखना, at 65.50. On 31st July, the spot rate was 65.75, 65.25. Calculate the amount to be debited in customer's account. अब आप मुझे बताओ, ठीक है, आप मुझे बताओ कि यहाँ पे <laughs> मतलब क्या है भाई, आपको दे दिया है फॉरवर्ड रेट कितना, 65.5। Bank is going to sell US dollar, मतलब सामने वाला जो कस्टमर है वो अपने को रुपीस देगा। अरे बराबर के नहीं, वो अपने को रुपीस देगा तब भी अपन उसको एक लाख डॉलर देंगे। क्या रेट के हिसाब से वो रुपीस देगा अपने को, 65.5, मतलब 65.5 मल्टीप्लाई बाय 1 लाख कितना होता है, कैन आई से 65 लाख 50,000। सिंपल है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डन। तो अब अपन लोग उसको बोलेंगे सुन तेरा एक लाख डॉलर रेडी है, क्या करूँ? तो वो अपने को जवाब देगा हाँ हाँ मेरे पास 65 लाख 50,000 मेरे अकाउंट में डेबिट मार दो, डेबिट मार दो मेरे अकाउंट में, और मैं बस एक लाख डॉलर लेने के लिए आ ही रहा हूँ, आप रेडी रखना।
On timely delivery. This is how smoothly the things work. But life इतना इजी है ही नहीं। नेक्स्ट पोजीशन पे आ जाते हैं which is early delivery. So यहाँ पे देखो, यहाँ पे यही वाले कॉन्टेक्स्ट में आपको बता दूँ अर्ली डिलीवरी क्या होगा। फर्स्ट जून को एंटर किया तो फर्स्ट जून, सो जून पूरा जुलाई पूरा, मतलब कहना इसे थर्टी फर्स्ट जुलाई को अपना ड्यू डेट है। इस क्वेश्चन में वो थर्टी फर्स्ट जुलाई को आया। सेकेंड वाले पार्ट में क्या होगा, वो आ जाएगा अपने पास थर्टीएथ जून को। तो क्या करना है ऐसे सिचुएशन में is now what I will be explaining and that will be called as the concept of early delivery. समझ में आ रही है आपको बातें? सो कहना इसे अगर मैं यहाँ पे देखते जाऊं तो ये वाला मेरा मजाक मजाक में हो गया, अब इतना मजाक मजाक नहीं होगा। अब आ रहे अपन लोग अर्ली डिलीवरी के ऊपर, और ये अर्ली डिलीवरी का मतलब क्या होता है? So when customer wants to settle the forward contract, the forward contract before the stipulated due date, before the stipulated due date. तो ऐसे सिचुएशन में आप क्या करोगे वो आप और मैं डिसाइड नहीं करेगा, वो फेडाई ऑलरेडी डिसाइड कर चुका है, बस उसको अपने को फॉलो करना है। तो अब आपका नेक्स्ट पॉइंट है, तो सर फेडाई ने क्या बोला है वो बताओ, and that is how we will proceed. समझ में आया आपको? तो इसको समझने के लिए we have a very nice question from ICAI. आ जाइए प्लीज क्वेश्चन नंबर फोर पे, ये रहा आप लोगों के सामने, ठीक है। मैं क्यों ये वाले करवा रहा हूं, क्योंकि ये सबसे बेस्ट क्वेश्चन है और आईसीएआई इसी में से पूछता है और पूछेगा। मस्त में इसको कर लिया, आप भी tension free, conceptually logically clear, फिर टेंशन नहीं। चलो, on first October 2015 Mister X an exporter enters into a forward contract with a BNP bank to sell to sell US dollar 1 lakh on 31st December 2015 at rupees 65.4 per dollar. बहुत सही, एकदम सिंपल सा पार्ट है और इसमें मैं प्रॉपरली टाइम लाइन के थ्रू एक डायग्रामेटिकली इसको समझने की कोशिश करेंगे, मस्त में समझेगा। However, due to the request of the importer, Mr. X received an amount of 28 on 28 November 2015. तो सुनो, एक एक्स है ना एक्सपोर्टर था, ठीक है ना। अभी अपने को इसको थोड़ा रोल प्ले करना पड़ेगा, रोल प्ले मतलब सोचना पड़ेगा एक्चुअल में क्या हो रहा है। तो एक एक्सपोर्टर था जो बैंक के पास गया और बैंक को बोला, सुनो मैं एक्सपोर्टर हूं, मेरे पास एक लाख डॉलर आने वाला है, कभी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, ठीक है, तो मैं तभी आपको दे दूंगा, ठीक है, तो क्या रेट पे तभी मेरे से लोगे आप? सुन, तेरे लिए 65.4 का डील क्लियर, चलो डन सर। अब 28 नवंबर को उस एक्सपोर्टर के पास एक लाख डॉलर आ गया, इंपोर्टर ने जल्दी भेज दिया, ठीक है, गा-, गाई है, रहा नहीं जाता, तो उसने अपने को भेज दिया 28 नवंबर 2015 को। तो अब ये बोल रहा है अब मैं क्या करूं, तो उसने बैंक को कॉल किया और बैंक को पास पहुंच गया, बैंक को बोला कि ये देखो एक लाख डॉलर है, 28 नवंबर को कॉल किया और मेरे पास थर्टीएथ नवंबर को एग्जैक्ट एक महीने पहले जो अपना ड्यू डेट था थर्टी फर्स्ट दिसंबर का, एग्जैक्ट एक महीने पहले मेरे पास एक लाख डॉलर आ जाएगा, मैं वो आपको दे रहा हूं, आप मुझे मेरे हिसाब से जो अपना डील फ्रीज हुआ था उतना पैसा मेरे को देके खत्म करो ये डील को। बैंक बोलेगा कि यार ठीक है, ऐसा है तो करते हैं। तो अब जैसे ही ये अर्ली डिलीवरी हुआ, हमारा फडाए आ जाएगा, बोलेगा ए बैंक कुछ भी काम करने के पहले हमारा रूल्स फॉलो करने का, वरना फिर तेरे को फड़ाई से निकाल देगा। नहीं नहीं सर, अगर फड़ाई से निकल गया ना तो फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शन ही नहीं कर पाएगा तू। बोला अच्छा अच्छा मैं फॉलो करूंगा रूल्स को, नो प्रॉब्लम। तो क्या रूल्स है क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। हो क्या रहा है समझ में आया आपको? ठीक है। Inter banking rates, inter banking rates का मतलब क्या होता है? अगर बैंक को इंटरनली कोई डॉलर खरीदना है, कोई डॉलर बेचना है, तो उसके लिए क्या रेट्स है सर? तो उसके लिए ये वाला रेट्स अपने पास अवेलेबल है। If bank agrees to take early delivery, he has to agree. Option ही नहीं है आपके पास। पढ़ाई बोलता है जैसा कस्टमर बोलेगा, कस्टमर is the king, वैसा आपको करना ही है। What will be the net inflow to Mr. X assuming that the prevailing line, prime lending rate is 18%? So ऐसा सिनारियो है। अब अपने को बताना है क्या होगा एफए सिचुएशन में। करेंगे स्टार्ट? यस सर, 101% करेंगे स्टार्ट अब। सो अर्ली डिलीवरी का क्वेश्चन है। हम्म, इलस्ट्रेशन 4 है अपने आईसीएआई के मॉड्यूल का। ओके, अर्ली डिलीवरी और नाम है क्वेश्चन का काइंड ऑफ मिस्टर एक्स। हुआ क्या देखो, फर्स्ट अक्टूबर 2015 को मिस्टर एक्स मस्त में गया, ठीक है, किसके पास? बैंक के पास। बैंक को बोला कि सुनो बैंक, मैं आपको सेल करने वाला हूं डॉलर, तो he is going to sell dollar 1 lakh. कब करने वाला है वो ये?
On thirty first December two thousand and fifteen को हमारा ये डील क्लोज होने वाला है। ओके सर, नो प्रॉब्लम। फिर क्या हुआ आगे, अब सुनो क्या रेट पे सर, रेट भी हमारा फाइनल है 65.4 पर डॉलर, रुपीज 65.4 पर डॉलर। जे बात सर, मस्त में एकदम समझ गया। ओके कंटिन्यू करते हैं। अब ये कब होने वाला था, ये बैंक के पास कब आने वाला था? करेक्ट, ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर। इसको मैं एक्सटेंड करता हूं, ठीक है। ओके, अब हुआ क्या, ध्यान से समझना, ठीक है। ये गेम हो गया है, अभी तक जितना हुआ है उतना ही मैं बोला पहले लिख लेते हैं एक बार। फिर आगे क्या हुआ देखो, Mister X requested the bank to take delivery on of the remittance on thirtieth November. ओफो, थोड़ा सा जल्दी आ गया ये हमारा भाई, बहुत घाई है इसको। सो ये अब इधर क्या हो रहा है देखो, जल्दी आ गया तो अर्ली, पहले टाइमलाइन के मिस्टर एक्स कब आ गया ऑन थर्टियथ, आया ट्वेंटी एट को, बट थर्टियथ को अपने पास पैसा आने वाला है। वो बोलता है कि मैं डॉलर वन लाख लेके आ रहा हूं आपके पास, बैंक के पास बोला ठीक है। इसको बैंक को नाम दे दो बैंक का एक्स, बैंक एक्स, ठीक है। इंटर बैंकिंग रेट्स दिया हुआ है और अब अपने को बताना है क्या सीन होगा। अब सुनो, लॉजिकली आप क्या करोगे और फेडाई क्या बोलता है, दोनों में आपको बता दूं। लॉजिकली आप क्या करोगे, सुनो, बैंक परचेस करने वाला था, ठीक है, ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर, अब वो होगा नहीं, तो आइडियली होगा क्या पता है क्या, यहाँ पे बैंक को करना क्या चाहिए एंड फेडाई कुछ और बोलता है। तो मैं आपको दोनों चीजें बता रहा हूं, you don't have to worry at all, and उस हिसाब से अपन लोग करेंगे। अब ये अपने पास आ गया है थर्टियथ नवंबर को एक लाख डॉलर लेके, उसको बोला अरे एक लाख डॉलर अभी मेरे पास आ गया, अब मैं क्या करूं, तो नहीं नहीं आपको तो लेना ही पड़ेगा। तो अपन उसको से 65.4 जो अपना भाई डिसाइडेड था उस हिसाब से उसको बोलेंगे कि भाई तू ले ले, बट ये एक लाख डॉलर को आप क्या करोगे, तो आप भी स्पॉट में उसको सेल कर दोगे, आप भी उसको क्या कर दोगे, से स्पॉट में उसको भाई उतना सेल कर दोगे। तो मैं इसको क्या करूंगा पता है क्या, आज ही इसको मैं बोलूंगा कि सुन, तेरे को मैं ये स्पॉट के हिसाब से सेटल करता हूं, तो ये तेरा स्पॉट के हिसाब से सेटल हो गया, ये लॉजिक से। तो ये स्पॉट के हिसाब से इसको सेटल कर दिया, मिस्टर एक्स बार, मिस्टर एक्स आया डॉलर एक लाख लेके, उसको मैं बोलूँगा देख स्पॉट का ये रेट चल रहा है, तो उसने बोला क्या रेट चल रहा है, मैं बोला जेड का रेट है, ले जेड के रेट के हिसाब से तेरे को पैसा दिया, रुपीस दिया, जा तू निकल गया, वो निकल गया। तो एक्स सेटल, एक्स घर पे पहुँच गया। अभी भी एक ट्रांजैक्शन खड़ा है, कौन सा, कि एक महीने बाद 65.4 वाला ट्रांजैक्शन तो अभी भी खड़ा है यहाँ पे 65.4 के ऊपर, ठीक है। कस्टमर ने उसको सेल किया था तो बैंक के लिए वो बाय है, तो बैंक का बाय ट्रांजैक्शन खड़ा है अभी भी। बैंक क्या करेगा, वन मंथ फॉरवर्ड, इसके ऊपर एक one month forward bank sell का पोजीशन ले लेगा। वन मंथ फॉरवर्ड एक बैंक सेल का पोजीशन ले लेगा। तो एक महीने बाद क्या होगा, बैंक के पास 65.4 बाय का एक पोजीशन खड़ा है, यहाँ पे एक सेल का पोजीशन है, ढुक ढुक दोनों पूरा का पूरा ऑफसेट हो गया। एक्स तो वैसे भी घर पे पहुँच चुका है तो उसको तो कोई टेंशन है ही नहीं। And that's how it would have work. But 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 वो सब छोड़ दो, भूल जाओ। अभी मैं जो बोला लास्ट तीन मिनट में वो सब भूल जाओ, क्योंकि ऐसा होने नहीं वाला है। जो होने वाला है वो अपन लोग बात करते हैं। मिस्टर एक्स आएगा थर्टीएथ इलेवन टू थाउजेंड एंड फिफ्टीन को और बोलेगा चलो मेरा एक लाख डॉलर मेरे को दे दो। क्या रेट पे दोगे? फेडाई बोलता है वही रेट पे दोगे जो रेट पे फाइनल किया है। जी हाँ। पहला चीज, तो पहला चीज अपन क्या सीखे, फेडाई क्या बोलता है, if customer, if customer comes early give him, या अगर पे करना है तो पे हिम, या रिसीव करना है तो गिव हिम, मतलब पे करना है तो, तो या तो इसको इधर दे दो pay slash give him slash receive from him at the original decided rate. क्या बात करते हो सर? यस, फडाई बोलता है वही रखना है। मैं आपको एक एक चीज फडाई की यहाँ पे लिखवा दूँगा क्योंकि ये काम आएगी आपको बाद में, ठीक है। तो वो बोलता है ओरिजिनल रेट के ऊपर हिसाब क्लियर करो। तो इन शॉर्ट 65 लाख 40,000 उसको दे दो ऑन थर्टीएथ नवंबर। सर पक्का? हाँ बोला ना, ठीक है सर दे देंगे, आप जैसा बोल रहे हो। सो ये एक चीज बहुत क्लियर हो गई कि डॉलर एक लाख है इनटू ओरिजिनल रेट, ये देखो ओरिजिनल रेट तो 65 लाख 40,000 हो जाएगा। डन। अब बैंक एक्स फडाई को बोलेगा कि फडाई तुम लोग है ना रूल बनाना बहुत आसान है, बट यहाँ पे हम लोग को तो नुकसान हो रहा है ना, उसका क्या? फडाई बोलता है हाँ वो जो तेरा नुकसान है ना वो रिकवर कर कस्टमर के पास से, किसने मना किया? पक्का? हाँ हाँ यस यस, तो टेंशन नहीं है। सो, अब अगर अपने को कोई लॉस हुआ है लॉस हुआ है वो अपन लोग रिकवर कर सकते हैं। तो उसको बोलेंगे तेरे को पूरा 65 लाख 40,000 नहीं दूंगा, मेरे को तेरी वजह से जो लॉस हुआ है वो मैं रिकवर करूंगा, फडाई ने बोला है। अच्छा ऐसा, हाँ, वो माइनस करके फिर बाद में जो भी बचता है वो उसको दे दो। फडाई फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है। अब क्या लॉस हुआ है वो मैं तुम लोग को कैलकुलेशन करना सिखा रहा हूं, द मोस्ट क्रूशियल कैलकुलेशन, अब समझना, ठीक है। बाय डिफॉल्ट फडाई बोलता है that whenever bank enters into a transaction it has to compulsorily enter into a offsetting transaction. नहीं समझे, बताता हूं फडाई का रूल दूसरा। तो यहाँ पे यार फडाई रूल्स का एक कुछ जो कॉमन रूल है वो इधर मैं लिखते जाता हूं तो अच्छा रहेगा। कॉमन रूल्स ऑफ फडाई क्या है पहला common rule? Whenever bank enters into a forward transaction, whenever bank enters into a forward transaction, compulsorily it has to enter into a opposite transaction with interbank, within interbank market. It has to, मतलब has to enter into a opposite transaction in interbank market. Example भी इधर ही दिखा देता हूं आपको यार, क्यों टेंशन लेते हो। सो से फॉर एग्जांपल मिस्टर ए आता है बैंक के पास, मिस्टर ए आता है बैंक के पास और बोलता है I want to to do forward sale. Mister A forward sale कर रहा है, मतलब बैंक क्या कर रहा है, बैंक फॉरवर्ड परचेस कर रहा है, बराबर है। इंटर बैंक मार्केट में, इंटर बैंक मार्केट में क्या करेगा ये, समझो ये बैंक एक्स है, ये हमारा बैंक एक्स है, तो इंटर बैंक मार्केट में बैंक एक्स क्या करेगा, करेक्ट, फॉरवर्ड सेल का ट्रांजैक्शन। यहां पे जो भी उसने किया है ना, उसका, उसका ऑपोजिट, उसका ऑपोजिट। तो यहां पे बैंक फॉरवर्ड लिया है, बैंक ने यहां पे फॉरवर्ड परचेज लिया है। बैंक के नजर से सोचो, बैंक ने तो फॉरवर्ड परचेज लिया है ना भाई, मिस्टर ए फॉरवर्ड सेल कर रहा है तो बैंक फॉरवर्ड परचेज कर रहा है, करेक्ट। इंटर बैंक में वो फॉरवर्ड सेल का एक एंट्री रखेगा। क्या होगा उससे सर, सुनो, ड्यू डेट पे जब मिस्टर ए आएगा, बराबर है, तो सामने वाला डॉलर एक लाख अपने को बेचेगा, अपने को परचेज करना पड़ेगा, अपने पास फॉरवर्ड सेल का ट्रांजैक्शन है, अपन आगे उसको बेच देंगे। हिसाब क्लियर रहना चाहिए, टेंशन नहीं चाहिए लाइफ में, समझे? ये फडाई का इंटेंशन है बस। एग्जैक्टली ऑपोजिट होगा अगर bank A, mister A forward purchase के लिए आया तो बैंक सेल करना चाहता है, बैंक सेल करना चाहता है तो वो फॉरवर्ड परचेज ले लेगा आगे, वो फॉरवर्ड परचेज ले लेगा आगे बैंक। क्या होगा एक महीने बाद? फॉरवर्ड परचेज, फॉरवर्ड सेल, हिसाब क्लियर रहना माँगता है, नो टेंशन। समझ गए? समझ गए sir, no tension, no tension, no tension. तो यहाँ पे क्या हुआ होगा, सो इसको ऑफसेटिंग द ट्रांजैक्शन भी बोलते हैं, इसको कवरिंग द ट्रांजैक्शन भी बोलते हैं, कंपलसरी है, इट हैज टू, ठीक है ना। सो पहली चीज अपन लोग ने क्या सीखी कि फर्स्ट पॉइंट में क्या कि भाई फडाई बोलता है, बोलता है ना एड वेड आता है ना, आरबीआई बोलता है, वैसे ही फडाई बोलता है क्या कि covering slash offsetting the transaction. पहला काम हम लोग ने कर दिया। अब यहाँ पे उसको अप्लाई करो, by default it has to. So यहाँ पे क्या किया रहेगा हमारे इस बैंक एक्स ने, क्या ना इससे इस बैंक एक्स ने कवर किया रहेगा अपना ट्रांजैक्शन, राइट। सो अब इस बैंक ने सपोज बैंक वाई के साथ कवर किया रहेगा। सुनो, ये जो कस्टमर है ये सेल कर रहा है one lakh dollar, bank X buy करने वाला है, तो बैंक वाई के साथ वो क्या ट्रांजैक्शन करेगा। सो यहाँ पे देखो बैंक एक्स यहाँ पे परचेज कर रहा है, तो वो कवर कैसे करेगा अपने आप को, बैंक वाई को सेल करके, समझे। सो यहाँ पे bank X is purchasing one lakh dollar after कितना, दो महीने का ये, ये लोग का ट्रांजैक्शन है, राइट, ये दो महीने का ये लोग का ट्रांजैक्शन है। यहाँ पे वो बैंक एक्स बैंक वाई के साथ सेल कर देगा यहाँ पे। सो बैंक एक्स का एक यहाँ पे है फॉरवर्ड परचेज, एक यहाँ पे है फॉरवर्ड सेल, समझे? क्लियर एवरीबॉडी? ठीक है, तो ऑफसेटिंग ट्रांजैक्शन हो गया, फडाई ने जैसा बोला था, नो टेंशन, नो टेंशन। यहाँ पे इसका फॉरवर्ड परचेज है कितने पे, 65.4 पे। यहाँ पे इसका क्या है, कुछ दिया है क्या, नहीं दिया, कुछ नहीं दिया, ठीक है, कोई बात नहीं, डन। अब सुनो क्या होने वाला है, अब सुनो क्या होने वाला है। अब यहाँ पे अब यहाँ पे आया बीच में मिस्टर एक्स, कूद पड़ा बीच में ही थर्टीएथ नवंबर को और बोला क्या मुझे मेरा एक लाख डॉलर चाहिए। अपन उसको बोलेंगे हाँ ठीक है मैं दे रहा हूँ यार, इतना क्या गाई कर रहा है। अब उसको एक लाख डॉलर चाहिए। फडाई ने क्या बोला है, if the customer comes early give him at original decided rate. तो अपने को तो उसको 65.4 पे देना है, बट मेरे पास एक लाख डॉलर पड़ा है क्या? नहीं, तो मेरे को मार्केट से परचेज करना पड़ेगा स्पॉट में। समझे क्या? एक्स को देने के लिए आज की तारीख में मेरे पास नहीं है, एक महीने बाद वो आता तो है मेरे पास फॉरवर्ड परचेज, मतलब वो मैं सब कर लेता अरेंजमेंट, मेरे पास है, जब चीजें अरेंज की हुई है मैंने, बट ये तो बीच में टपक गया, बीच में आ गया ये तो, अब मैं क्या करूँ? तो यहाँ पे बैंक एक्स को ऑन द स्पॉट परचेज करना पड़ेगा जी हाँ, समझ रहे हो, ताकि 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 वो इसके पास इसको दे सके, समझ रहे हैं? सॉरी उल्टा है यहाँ पे, क्या है, एक्स क्या करने के लिए आ रहा है, सेल करने के लिए आ रहा है। तो एक्स अगर सपोज सेल करके दिया आपने को, तो एक लाख डॉलर लेकर आया एक्स थर्टीएथ नवंबर को, तो आया अपने पास और बोला लो भाई डॉलर वन लाख लो और हमारे को पैसा दो। फटाई बोलता है 65.4 के हिसाब से इसके अकाउंट में तो 65.4 क्रेडिट कर। जब मेरे पास एक लाख डॉलर आ गया आज की तारीख में, मैं इसका क्या करूँ, मैं इसका क्या करूँ, ऑन द स्पॉट इसको बेच दो, ऑन द स्पॉट इसको बेच दो। समझ में आया? तो यहाँ पे मिस्टर एक्स क्या कर रहा है, बैंक के पास से परचेस कर रहा है, सॉरी बैंक को, ओके नो कंफ्यूजन, बैंक को सेल कर रहा है, बैंक को सेल कर रहा है, तो बैंक एक्स के पास परचेज हो गया, ऑन द स्पॉट बैंक क्या कर देगा, उसको सेल कर देगा। बैंक एक्स, अब सुनो ध्यान से, बैंक एक्स 28 नवंबर को, 28 नवंबर को क्या कर रहा है बेटा, बैंक एक्स 28 नवंबर को क्या कर रहा है बेटा, he is purchasing dollar one lakh at the rate 65.4 from X, from X, बराबर है, ठीक है। ये इनका नाम ही अपने को चेंज कर देना चाहिए, बैंक एक्स है और साला अपना कस्टमर भी एक्स है, ठीक है, कोई बात नहीं, पी क्यू आर या ऐसा कुछ कर देते हैं, क्या बोलते हो, एबीसी कर देते हैं, एबीसी तो एकदम कॉमन नेम है। चलो तो यहाँ पे ए और बी और सी कर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सुनो यहाँ पे है मेरा बैंक ए, यहाँ पे बैंक ए परचेज करने वाला है डॉलर वन लाख, तो वो फॉरवर्ड में सेल का ट्रांजैक्शन लेता है। बैंक सेल करेगा किसको? ये बैंक बी को, bank A sell to B, तो फॉरवर्ड सेल में वो एंटर करता है। कौन? बैंक ए। क्लियर है एवरीबॉडी? क्लियर है सर? इसको और थोड़ा सिस्टमेटिकली लिख ले तो लिख लेंगे, वो भी लिख लेंगे, don't worry, वो भी लिख लेंगे। अब 28 नवंबर को ये आ गया हीरो एक्स गड़बड़ करने के लिए आया अपने पास और अपने को आके बोलता है चलो भाई मेरे पास डॉलर है, मैं आपको डॉलर दे रहा हूँ। तो बैंक को क्या करना पड़ेगा? बैंक ए को परचेज करना पड़ेगा। अगेन I am telling you, ये बैंक ए है, ध्यान से समझना, ये बैंक ए है। 28 नवंबर को क्या करेगा ये बैंक ए? परचेज कर लेगा एट द रेट 65.4। क्यों? क्योंकि फेडाई ने बोला है भाई, उसने जो कस्टमर के साथ डील हुआ है उसका करना ही है। अब मैं इस एक लाख डॉलर का क्या करूँ? मेरे को इसको सेल करना पड़ेगा स्पॉट में। ठीक है, ये आया है। अब sell dollar one lakh at spot, sell dollar one lakh at spot. क्या है स्पॉट का भाव? देखो 28 नवंबर का। अब मेरे को सेल करना है तो दूसरा वाला बैंक बाय कर रहा है, क्या रेट पे करेगा? बिड रेट पे। बिड रेट देखो उसका स्पॉट का, बिड रेट देखो उसका स्पॉट का, स्पॉट का उसका बिड रेट है 65.22 एट द रेट 65.22। समझ में आ गया सर? दिमाग नहीं होगा, आराम से। मैंने जो चीजें लिखी है ना, इसको तुम लोग देखते जाओगे ना, तुम लोगों को समझते जाएगा, don't worry eight, ठीक है। अब चलो, एक्स तो मेरे हिसाब से छुट्टा हो गया। एक्स को तो अभी अपन लोग बोल सकते हैं ऑलमोस्ट कि भाई चल एक्स तू अभी घर पे जा, तेरा तो जो भी काम था वो सब सारा हो गया। एक्स को तो अपन लोग ऑलमोस्ट बोल सकते हैं कि भाई एक्स तेरा सारा का सारा काम हो गया, तू यहाँ से निकल भी सकता है। बट अब भी, भी एक चीज बाकी है, गेस करो क्या? देखो 28 नवंबर को एक्सपेक्टेड नहीं था बट वो आया, उसने परचेज कर लिया dollar one lakh on the spot, उसको सेल भी कर दिया, उधर हिसाब क्लियर। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को बैंक बी अपनी राहत आके बैठा है, बोल रहा है सुन मैं फॉरवर्ड सेल का अपना ट्रांजैक्शन हुआ है, तू मेरे को फॉरवर्ड सेल करने वाला है। बोला हाँ मैं करने वाला था फॉरवर्ड सेल, अब मैं कैसे करूँगा?
भाई मेरे को जो एक लाख डॉलर आने वाला था एक्स के पास से, वो तो आज ही आ गया और आज आके मैंने उसको आज ही सेटल कर दिया। तो वो टाइम पे मेरे को फॉरवर्ड सेल करना है, पर मैं साला फॉरवर्ड सेल करूँगा कैसे, मेरे पास तो है ही नहीं। तो मेरे को आज एक और ट्रांजैक्शन करना पड़ेगा, एक महीने के बाद का फॉरवर्ड परचेज। तो मैं एक महीने के बाद का फॉरवर्ड परचेज करूँगा और सामने बैंक बी के साथ जो फॉरवर्ड सेल का ट्रांजैक्शन मैंने किया हुआ है उसको एग्जीक्यूट करूँगा। तो आज मेरे को और एक क्या काम करना पड़ेगा, समझे क्या? बैंक ए को आज और एक काम क्या करना पड़ेगा, उसको करना पड़ेगा बैंक ए को, ये ये इस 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 हीरो की वजह से, हीरो नहीं मतलब मैं तो कुछ और ही वर्ड यूज करने वाला था बट ठीक है, की वजह से अब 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 और एक काम करना पड़ेगा। चलो इसको थोड़ा इधर शिफ्ट कर देते हैं, सबको थोड़ा शिफ्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। हाँ, तो अब ये हमारा हीरो आया इधर, ठीक है, ये ट्वेंटी एट को ये हुआ। अब और एक चीज यहाँ पे होनी बाकी है, क्या? इस फॉरवर्ड सेल को ऑफसेट करने के लिए बैंक को करना पड़ेगा फॉरवर्ड परचेज। किस दिन पे? इसी दिन पे, ट्वेंटी एट नवंबर को ही वो फॉरवर्ड कर परचेज लेगा एक महीने के बाद का, ठीक है। Forward purchase after one month, after one month at the rate. मेरे को फॉरवर्ड परचेज करना है, सामने वाले को फॉरवर्ड सेल करना है। सामने वाला अब रियल बैंक है, मैं तो एज अ कस्टमर जा रहा हूँ बैंक के पास, बोल रहा हूँ भाई मेरे को फॉरवर्ड परचेज चाहिए, तो सामने वाला सेल करेगा क्या रेट पे? करेक्ट, आस्क रेट पे उसको सेल करना है, वो आस्क रेट पे कर रहा है sixty five point two seven plus point one five, sixty five point two seven plus point one five, तो ये आ गया sixty five point four two, sixty five point four two. ये आफ्टर वन मंथ की बात है। एक नंबर ना भाई, एक नंबर ना, समझे क्या? एक नंबर समझे कि नहीं? हो गया डील, हो गया, हो गया, हो गया, ऑलमोस्ट डील हो गया है। अब यहाँ पे थोड़ा इसको खाली सिस्टमेटिकली लिख लेना बेटर है। सुनो क्या हुआ, देखो फर्स्ट अक्टूबर 2015 को किस किसने क्या किया वो अपन लोग लिख लेते हैं, हाँ? तो आपको क्लियर हो जाएगा। X enters into forward sell with bank A इतना डॉलर वन लाख कितने में? At the rate sixty five point four rupees. ठीक है, क्लियर है, डन। एक्स ने और कुछ किया क्या? बस that's it. तो बैंक ए की बात करो, अभी बैंक ए के नजरिए से समझने की कोशिश करो। अब बैंक, चलो चलो समझने की कोशिश करो बैंक ए के नजरिए से। अभी बैंक ए ने क्या किया किया है उसी दिन पे, इसी दिन पे इसको ना सेंटर में ले लो। बैंक ए, बैंक ए ने दो काम किया है। पहला, enter into forward purchase with X at the rate 65.4, बराबर है। एंड दूसरा, ऑन that day only वो एक ऑफसेटिंग ट्रांजैक्शन भी एंटर करेगा। बैंक ए एक ऑफसेटिंग ट्रांजैक्शन भी करेगा, अपने आप को कवर भी करेगा। क्या? Enter into forward sell with interbank bank B. समझ में आई बात? यस सर। फिर 28 को क्या हुआ? 28 नवंबर को या 30 नवंबर को क्या हुआ? मिस्टर एक्स के साथ क्या हुआ? बैंक ए सोल्ड, बराबर नहीं, purchased dollar one lakh from X at the rate 65.4। फड़ाई ने बोला है वही रेट लगेगा, ठीक है। बैंक ए के साथ क्या हुआ, चलो वो बताओ। तो देखो bank A, bank A same purchased dollar one lakh from X at the rate 65.4, ठीक है। अब इसका मैं क्या करूं, मेरे पास जल्दी आ गया, इसका मैं क्या करूं? इमीडिएटली सेल। ये जो नई चीज हुई है ना, ये मैं रेड में लिख रहा हूं। नई चीज क्या हुई है, इमीडिएटली मेरे को क्या करना पड़ा, सेल करना पड़ा। सेल spot dollar one lakh at the rate, जो रेट दिया हुआ है क्या, see again I am telling you, bracket में इधर चाहिए तो लिख लो, we are selling other bank buying at bid rate, at bid rate. तो सेल स्पॉट कब का, ऑन थर्टीएथ नवंबर, तो क्या रेट पे, बिड रेट पे, एट द रेट क्या है बिड रेट स्पॉट का, 65.22। Got it, got it. ये क्यों करना पड़ा, ये खाली एक रीजन की वजह से, क्योंकि ये जल्दी आ गया। अब, अब, अब सुनो, मेरा उधर बैंक बी वेट कर रहा है, एक महीने बाद मेरे करण अर्जुन आएँगे, मेरा बैंक ए आएगा, बराबर के नहीं। बैंक ए क्या लेकर आएगा, बैंक ए ने क्या किया हुआ है भाई, enter into a forward sale with bank B, तो वो फॉरवर्ड सेल करने के लिए आएगा, बट बैंक बी के पास तब पैसा हो, बैंक ए के पास तब पैसा होगा ही नहीं। उसको तो लगा था कि उसको एक्स से मिलने वाला है डॉलर वन लाख, वो, वो बैंक बी को दे देगा, बट अब तो मिलेगा ही नहीं क्योंकि ये तो अपना ट्रांजैक्शन खत्म हो गया। तो उसको उस दिन के लिए क्या करना पड़ेगा, थर्टीएथ नवंबर को ही बैंक ए परचेजेस फॉरवर्ड, समझ रहे हो, विथ बैंक बी के साथ ही कर लेंगे अपन सब, वही सेम बैंक के साथ, उसके साथ ही कर लेते हैं, purchases forward but one month, purchases one month forward, purchases one month forward with bank B on thirtieth eleven fifteen for thirty first December fifteen, one month at the rate, at the rate. So देखो इधर, bank A is purchasing, therefore bank B is selling, और मेन बैंक बी है, बैंक ए यहाँ पे as a purchaser, as a customer है, bank B is selling at the rate ask rate one month forward, which is, which is 65.27 plus 0.15.
One five sixty five point four two, समझू, ठीक है, डन। ये भी ट्रांजैक्शन उसकी वजह से हुआ, समझे? सो ये एक ट्रांजैक्शन हुआ उसकी वजह से, ये दूसरा ट्रांजैक्शन हुआ उसी चीज के उसी दिन के ऑफसेटिंग की वजह से। गॉट इट गाइस? अब इधर से समझो या मैंने जो इधर लिखा है उससे समझो, ये अब तुम्हारे ऊपर है यार, अब क्या ही बोलूं तुम्हारे को, समझेगा? अभी लास्ट पार्ट पे हूं मैं, अभी तुम लोग के साथ में आ रहा हूं लास्ट पार्ट के ऊपर। क्या बोला था अपने को फेडाई ने कि सुनो, if customer earns early pay him whatever he wants, तो 65 लाख 40,000 दिया, बट अगर कुछ लॉस हुआ है आपको तो रिकवर कर लो। अब अपने को क्या लॉस हुआ है वो अपने को देखना है। Loss on account of early delivery, बराबर क्या नहीं, early delivery. Got it? Got it sir. अब बताओ सर क्या लॉस हुआ है, आप बताओ, आप बताओ ना सोच के। देखो मैंने जो दो चीज येलो में हाईलाइट की है ना वो लॉस है। क्यों? क्योंकि देखो X enters into a forward sell with the bank A होने वाला था, ये ठीक है, ये ठीक है, ये सब अब तो अपन लोग करने ही वाले थे। मेन क्या है, प्रॉब्लम कहां पे हुआ पता है? जैसे ही वो थर्टीएथ नवंबर को आया, मेरे को डॉलर वन लाख उसने दिया और मेरे को ऑन द स्पॉट सेल करना पड़ा। तो ये मैंने सेल कर दिया 65.22 पे, और, और मेरे को सामने एक वन मंथ फॉरवर्ड परचेस करना पड़ा, वो मेरे को परचेस करना पड़ा 65.42 पे। तो कहना इसे यहाँ पे बैठा बैठा 20 पैसे का मेरे को नुकसान हो गया, बराबर है। ये अदर, ये जो येलो में हाईलाइट किया है वो तो था ही नहीं ना कभी पार्ट ऑफ माय ट्रांजैक्शन, ये तो पार्ट ऑफ माय ट्रांजैक्शन बना बिकॉज, ये तो पार्ट ऑफ माय ट्रांजैक्शन बना, बोलो बिकॉज, करेक्ट, बिकॉज वो जल्दी आ गया, उसको बोलते हैं स्वैप लॉस, उसको बोलते हैं एवरीबॉडी स्वैप लॉस। इतना हल्के में मत बोलो एवरीबॉडी, ये है स्वैप लॉस। क्या कि मेरे को अर्ली डिलीवरी के वजह से इमीडिएटली ये ट्रांजैक्शन को क्लोज भी करना पड़ेगा, मतलब अर्ली डिलीवरी के वजह से क्या हुआ, ये आया डॉलर वन लाख लेके, मैंने उसको खरीद लिया, अब मेरे को मार्केट में जाके सेल भी करना पड़ेगा, तो वो अर्ली डिलीवरी की वजह से जो ट्रांजैक्शन को ऑफसेट करना पड़ा, प्लस जो मेरा आगे का ट्रांजैक्शन खड़ा है उसको मेरे को ऑफसेट करना पड़ा, उसको बोलते हैं स्वैप लॉस। उसकी वजह से जो हुआ उसको बोलते हैं स्वैप लॉस। सर गेन भी तो हो सकता है, हो सकता है ना, किसने मना किया, फिलहाल किसकी बात चल रही है? स्वैप लॉस। सर गेन हुआ तो सब बताऊंगा एक एक करके, स्टेप बाय स्टेप, समझे? स्वैप लॉस क्या हुआ, क्यों हुआ, वो येलो वाली जो दोनों चीजें क्यों हुई, क्योंकि वो थर्टीएथ नवंबर को आ गया, इसलिए वो येलो वाली दो चीजें करनी पड़ी, ऑन द स्पॉट स्पेल करना पड़ा। So loss on account of early delivery, तो स्वैप लॉस, स्वैप लॉस क्या हुआ इसमें? दो चीजें हो गई बेटा जी, इसमें स्वैप लॉस में दो चीजें हो गई। क्या? 28 नवंबर को स्पॉट सेल करना पड़ा and 1 month forward purchase करना पड़ा। Spot sell, 1 month forward purchase. जब मैं स्पॉट सेल कर रहा हूं तो क्या रेट पे मैं सेल कर रहा हूं? स्पॉट सेल है मेरा 65.22 पे, तो सेल कर रहा हूं तो मेरे पास पैसा आ रहा है, बराबर ना? सेल करते तो पैसा आता है, 65.22 आया। 1 मंथ फॉरवर्ड परचेज 65.42 पे मैंने 1 मंथ फॉरवर्ड परचेज किया है तो उतना पैसा गया। नेट क्या हुआ? नेट लॉस 0.20। समझे? मल्टीप्लाई बाय डॉलर वन लाख। तो इसको बोलेंगे आज से स्वैप लॉस, इसको बोलेंगे आज से स्वैप लॉस। कितना? रुपीज ट्वेंटी थाउजेंड का। समझ गए? क्योंकि यहाँ पे पॉइंट टू रुपीज का हुआ है ना, तो ये इसके साथ मल्टीप्लाई होकर रुपीज ट्वेंटी थाउजेंड का। तो इधर स्वैप लॉस स्लैश गेन। अब ये क्या होता है स्वैप? स्वैप का मतलब जब अगर अर्ली डिलीवरी हो, लेट डिलीवरी हो, जो भी हो, जो भी हो रहा है, वो आया अपना कस्टमर और उसकी वजह से हफरा तफरी में जो मुझे दो ट्रांजैक्शन करने पड़ेंगे ना, एक अभी का भी उसको सेटल करने के लिए, दूसरा जो आगे मेरा आउटस्टैंडिंग है इंटरबैंक के साथ उसको ऑफसेट करने के लिए, वो होता है स्वैप लॉस, वो होता है स्वैप लॉस। तो उसको मैं बोलूंगा ये भाई ये बीस हजार दे चल, तो इधर मैं लिख दूंगा लॉस रिकवरी करना है ना, तो इधर मैं लिख दूंगा स्वैप लॉस। कितना हुआ स्वैप लॉस? बीस हजार। डन। सो सर हो गया, उसको sixty five lakh twenty thousand दे दे। अरे रुको जरा, सब्र करो, इतना क्या गाई है। और एक चीज हुआ है उसकी वजह से, और एक गलती हुआ है। क्या सर क्या? मैं बताता हूं क्या उसकी वजह से हुआ है। और एक गलती हुआ है, interest on outlay of funds, ऐसा फडाई बोलता है क्या, ध्यान से समझना, ये भी देखो क्या है। अब उस दिन मेरे को अचानक से पूरा 65 लाख 40,000 रेडी करना पड़ा। भाई क्या हुआ सुनो, bank A purchases dollar one lakh, तो यहाँ पे मेरे पास आ गया dollar one lakh at the rate 65 lakh 40,000, correct. और मुझे इमीडिएटली उसको बेचना पड़ा एट 65 लाख 22,000, समझ रहे हो तुम लोग। तो हुआ क्या इसकी वजह से मेरे को 18,000 रुपया यहाँ पे, यहाँ पे 18,000 रुपया मेरा छूट गया। तो यहाँ पे भाई फेडाई क्या बोलता है कि भाई देखो 65 लाख 40,000 रुपीस तो मेरा आज नहीं तो कल जाने ही वाला था, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अब उसके सामने 65 लाख 22,000 मिला है, तो ये जो 18,000 मेरा आज एक महीने पहले खर्चा हो गया उसका भी अपॉर्चुनिटी कॉस्ट सबका बदला लेगा तेरा फैजल। सो यहाँ पे उसको बोला है interest on outlay of funds, मतलब मेरा जो पैसा एक महीने के लिए अठारह, अठारह हजार का पैसा अटका है ना, उसके ऊपर भी मुझे इंटरेस्ट रिकवर करने को मिलेगा। एंड कितना रिकवर करने को मिलेगा, उन्होंने देखो प्राइम लेंडिंग रेट दिया हुआ है 18%। सो यहाँ पे we will say that on the date of जो नुकसान हो रहा है ना, नुकसान मेरा वो इसकी वजह से हो रहा है, जो मेरा नुकसान हो रहा है ना वो इमीडिएटली ये स्पॉट सेल करना पड़ा और ये 1 मंथ फॉरवर्ड लेना पड़ा। ये मेरे पिक्चर में थे ही नहीं, ये दोनों कभी मेरे पिक्चर में थे ही नहीं। यहाँ पे ये जो मैंने स्टोरी लिखी थी, इस स्टोरी में ये दोनों किरदार कभी थे ही नहीं। ये जो नए किरदार आए ना, उसकी वजह से क्या हुआ है, स्वैप लॉस गेन जो भी होता है, एंड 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 बाकी मेरा जो पैसा अटका है वो यहाँ पे अटका है 65.4 और 65.22 का, उसका खाली अपॉर्चुनिटी कॉस्ट मैं रिकवर करवा रहा हूँ। And that is on the date of early delivery extra payment for 1 month at 18% interest. जाने वाला था मेरा 65 लाख 40,000 जाने ही वाला था सर, बट उसमें से 65 लाख 22,000 मिल गया। समझो वापस अब मैं कॉन्सेप्ट के ऊपर आ रहा हूं, ध्यान से समझना। मेरा 65 लाख 40,000 आज नहीं तो एक महीने बाद जाने ही वाला था, बराबर है। उसमें से 65 लाख 22,000 तो मेरे को मिल गया, बराबर, आज ही मिल गया तो अठारह हजार मेरा अटक गया। वो जो अठारह हजार अटक गया उसके ऊपर मेरे को इंटरेस्ट चाहिए, ठीक है। बाकी तो sixty five lakh forty thousand में देने वाला था ना सर, कहाँ मना था अपना एक महीने बाद, राइट। तो एटीन थाउजेंड जो मेरा ये आज अटक गया है ना, बस इसका प्रॉब्लम है, into eighteen percent. But sir ये एक ही महीने के लिए, तो कितना आएगा, कितना आएगा? Eighteen thousand into eighteen percent into one by twelve, approximately rupees two seventy. Minus करो, माइनस करो, सब वसूलेंगे, सब वसूलेंगे तुम्हारे पास से कस्टमर। फाइनली इतना पेमेंट अपन लोग करेंगे, ठीक है। फाइनल पेमेंट टू कस्टमर। देखो यही अगर समझो, समझो ना, अगर यही अगर 65.4 मेरे को आ गया होता ना, इसी दिन पे अगर मेरे को 65.4 आ गया होता तो मैं इसके पास से ये इंटरेस्ट लेता ही नहीं। तो मैं बोलता ठीक है चल <laughs> मेरे को आज नहीं तो कल उतना देना ही था, बट ये मुझे आज ही पैसा आ गया, आज ही मैंने तेरे को दे दिया, टेंशन नहीं। मेरा अटका कितना पैसा, अठारह हजार रुपया अटका एक महीने के लिए। वो एक्स, वो मुझे पहले देना पड़ा, अठारह हजार मुझे देना ही है, ये अठारह हजार रुपये मुझे देना ही है बाबा, अटका खाली एक महीने पहले देना पड़ा, वो चीज मुझे चुभा। दो सौ सत्तर रुपया उसका भी वसूलूँगा, छोड़ूँगा नहीं। Interest on outlay of funds, ऐसा फड़ाई बोलता है, इंटरेस्ट ऑन आउटले कितना हुआ फाइनली, बोलो ना मेरे बेटा जी, ओ बेटा जी, sixty five lakh forty thousand minus two zero two seven zero and this is sixty five one nine seven three zero, sixty five one nine seven three zero. एक एक चीज एक्सप्लेनेशन के साथ, एक एक चीज at the same time diagrammatically बता दिया है, लिख दिया है आपके लिए कि कभी आप लोग जब इसको रिवाइज करो तो आपको ये सारी चीजें ध्यान में आ जाएगी। अब ये स्वैप लॉस क्या है लॉजिकली बता दिया, इसको बाद में और एक दो सम करेंगे दिमाग में सेट हो जाएगा, बाद में इसको प्रॉपरली एक, अ, फॉर्मेट में लिख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। With this I complete this question on early delivery in fate of forward contract. समझ गए?
चलो डन। अब एक लास्ट चीज आप लोगों के दिमाग में चल रही होगी कि सर अगर ये लॉस की जगह पे गेन हो जाता तो, तो बैंक के डिस्क्रिप्शन पे वो कस्टमर को पास किया जा सकता है, ओनली इन स्पेसिफिक केसेस। जैसे आगे ऑटोमेटिक कैंसलेशन और वो वाली चीजें आएँगी उसमें नहीं होता है, अर्ली डिलीवरी वाली केसेस में होता है। तो वो मैं लास्ट में आप लोगों को उस चीज को बताऊँगा, don't worry. खाली बता, मतलब एक आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिया कि ये आ सकती है दिमाग में चीज, तो उसका निवारण होगा आगे जाके। तो इसी के साथ आईसीएआई का, आईसीएआई का मेरा पहला प्रश्न, दूसरा I would say complete हो जाता है। कौन सा वाला प्रश्न? चलो guys, so yes, can I say 3 is done, 4 is also done. देखो इसने अर्ली डिलीवरी के लिए क्या बोला, आपको दो चीजें लेनी है, swap difference, interest on outlay of funds. Last में कंसोलिडेटेड बेसिस पे एक बना लेंगे कि कौन से सिचुएशन में क्या करना है। चलो अभी आगे बढ़ेंगे बेटा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है इनका कैंसलेशन ऑन ड्यू डेट के ऊपर। तो अभी, अ, अर्ली डिलीवरी से सीधा कैंसलेशन ऑन ड्यू डेट, देखो तो डिलीवरी में दो थे, तीन है रादर, delivery on due date ये हो गया, अभी अर्ली डिलीवरी हो गया। लेट डिलीवरी में एक कॉन्सेप्ट है ऑटोमेटिक कैंसलेशन का या कैंसलेशन वाला, तो इसके लिए वो रुका हुआ है। ये देखो लेट डिलीवरी है, takes place with the provisions of automatic cancellation. तो आगे एक सम आएगा उससे ये चीज समझ जाएगी। तो अभी होल्ड पे है, cancellation on due date priority पे है। आओ इसको स्टार्ट करते हैं। In case of cancellation on due date, in addition to flat charges if any, the difference between, अरे मैं ये सब क्यों बता रहा हूँ, मेरे को तो कॉन्सेप्ट डिस्कस करना है तुम्हारे साथ। आओ लिखते हैं पहले कि क्या होता है कॉन्सेप्ट। कौन सा कॉन्सेप्ट बेटा? It is cancellation on due date. Cancellation on due date. आओ क्वेश्चन को फ्रेम करते हैं, बहुत इजी है, बता दूँगा मैं आपको कैसे करना है। Let's start. On fifteenth of January 2015, you as a banker booked a forward contract. एक, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं उसके ऊपर जाऊँ उसके पहले मैं बता देता हूँ। कैंसलेशन दो कारणवश हो सकता है। एक, मैंने जो फॉरवर्ड डील बुक किया था और अब मैं जो स्पॉट देख रहा हूँ, एक मेरे को स्पॉट में बेटर डील मिल रहा है। समझे क्या तुम लोग? सो से फॉर एग्जांपल मैंने फॉरवर्ड बुक किया था फॉरवर्ड बुक्ड ऑलरेडी क्यों हो सकता है कैंसलेशन? तो इधर लिख देता हूं, reasons of cancellation, reason of cancellation. एक, customer getting a better deal in spot on due date than already booked forward, then already booked forward. ठीक है, customer getting a better deal in spot on due date than already booked forward, तो फिर वो आएगा कैंसलेशन कराने के लिए। या फिर कभी-कभी जेन्युइन चीज भी हो सकता है, एक्सपोर्ट या इंपोर्ट डील कैंसिल हो गई हो, इफ एक्सपोर्ट और import deal of customer is cancelled, इन दो सिचुएशन में वो अपने पास आएगा कैंसलेशन के लिए। अगर मैं बैंकर हूं तो मेरे पास आएगा वो कैंसलेशन के लिए। समझेगा पब्लिक? एक बार बोलते ना, हाँ सब समझे समझे, चलो ओके डन। अब कहानी को आगे बढ़ाते हैं। Cancellation on due date. On fifteenth of January you as a banker booked forward contract for US dollar two lakh fifty thousand for your import customer deliverable on fifteenth March at sixty five point three four five zero. On due date, customer request you to cancel the contract, but on due date, तो cancellation on due date. On this date, quotation for interbank market is as follows. Assuming that the flat charge is rupees 100, exchange margin is 0.10%, determine the cancellation charges payable by the customer. अब बनाओ यहां पे कहानी को। On 15th January, you as a banker booked a forward contract for your import customer. अब आप मुझे बताओ, मैं, मैं बैंकर हूं, मेरे पास एक कस्टमर आया, इंपोर्ट कस्टमर, तो इंपोर्ट कस्टमर को ऑन ड्यू डेट किसकी जरूरत होगी? डॉलर की जरूरत पड़ेगी या वो डॉलर लेकर आएगा, उसको डॉलर की जरूरत पड़ेगी, बराबर है। तो कहना इससे मैं फॉरवर्ड में डॉलर सेल करूंगा, या ऐसा बोले तो कस्टमर फॉरवर्ड में डॉलर परचेस करेगा यार। आए, समझे क्या तुम लोग यार? बराबर है। सो यहां पे उसको लिखना पड़ेगा, उसका इंटरप्रिटेशन पहले मुझे आप लोग को बताना पड़ेगा। क्वेश्चन 5, क्वेश्चन फाइव का इंटरप्रिटेशन, ठीक है। सो क्या लिखा है देखो, you you as a banker booked a forward contract for your import customer deliverable as it is. मैं ये लाइन लिख रहा हूं और इसका मतलब नीचे समझाऊंगा ताकि नोट जब आप रिफर करो आपको एक एक चीज मेरी याद आ जाए। You as a banker booked forward contract, booked forward contract किसके लिए, सुनो ना किसके लिए, for import customer, for import customer मतलब हमारा जो कस्टमर है वो इंपोर्टर है, बराबर है। Means our customer is importer, that is he will require foreign currency in future. Importer है ना, तो उसको इंपोर्टर को फॉरेन करेंसी की जरूरत लगती है, तो वो इंपोर्टर फॉरेन करेंसी की जरूरत लगेगी, he will require, और फिर वो भेजेगा। So therefore in above case क्या हो रहा है, कस्टमर क्या करेगा, वन मंथ फॉरवर्ड परचेज करेगा and banker one month forward sale करेगा। सही जा रहा हूं? डन है? ओके सर, डन है। ओके मामा, चलो डन। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन को आगे का मैं रीडिंग करता हूं। ओके, पे अटेंशन। हम्म, अब थोड़ा इसको बना लेते हैं एक पिक्टोरल फॉर्मेट में, ठीक है। कहानी शुरू होती है कब? कहानी शुरू होती है हाँ, फिफ्टींथ जनवरी 2015 को। क्या हुआ उस दिन? फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक किया डॉलर टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का। अभी सुनो ना, क्वेश्चन में क्या बोला है देखो, cancellation charges payable by the customer. तो अभी कस्टमर के एंगल से ही सोचते हैं अपन लोग, ठीक है ना। ये, ये लोग ने ना, शाणे लोग ने खाली घुमाने के लिए, अपने को कंफ्यूज करने के लिए बैंकर वाला चीज बताया। अब अपने को पता है कस्टमर के लिए फाइंड करना है तो कस्टमर का ही लिखो ना यार। तो कस्टमर ने क्या किया, One month forward purchase book किया, ठीक है, कितने में? 65.3450, 65.3450। ओके, फिर on due date customer requests you to cancel the contract, ठीक है, कब का है भाई due date? Fifteenth March, fifteenth March customer cancels, ठीक है, और यही हमारा ड्यू डेट भी था। ओके डन। फिर on this date the quotation is as follows, ठीक है, उसने अपने को कोटेशन दिया, अब होगा क्या वो बताओ सर, अब होगा क्या वो बताओ। चलो ये सिस्टम तो समझ में आ गया कि भाई ऐसा सिनारियो हुआ था, वो आया और उसने कैंसिल किया। अब अपन उसको क्या बोलेंगे पता है क्या? अपन उसको बोलेंगे कि सुन, तू वन मंथ फॉरवर्ड करने वाला था, करेक्ट, अब तू कैंसिल कर रहा है, तो कैंसिल कैसे होगा? तो अपन लोग उसको बोलेंगे कि सुन, तेरा वन मंथ फॉरवर्ड परचेज है ऑलरेडी, किस पे? 65.345 के ऊपर। अब बोलोगे हाँ, अब इसको ऑफसेट कैसे करेंगे अपन लोग, बराबर है, तो अपन उसको बोलेंगे कि सुन, इसको है ना अपन लोग अंदर अंदर ही एक गेम खेल लेते हैं। क्या गेम खेलेंगे? तो सुन, मैं तेरे को आज स्पॉट पे सेल करूँगा, ठीक है, तू फॉरवर्ड परचेस करके उसको कैंसिल कर दे। नहीं समझे सर, नहीं समझे, वापस से बताओ, वापस से बताओ ध्यान से। कस्टमर <coughs> वन मंथ फॉरवर्ड परचेस करने के लिए आया, ठीक है, तो उसको वन लाख डॉलर चाहिए अपने पास से, बराबर है। अपन उसको बोलेंगे कि ठीक है, अब तू तो कैंसिल कर रहा है, तो तू ऐसा अपन लोग अज्यूम करते हैं कि नहीं, तू परचेस करेगा और तू हमारे को ही वापस सेल कर देगा, तू हमारे को ही वापस सेल कर देगा, तो हिसाब zero, as good as cancel, क्योंकि तेरे को अब देना नहीं है इंपोर्टर को आगे, एक्सपोर्टर को आगे तेरे को नहीं देना है, तो तेरे को जरूरत नहीं है, तो तू ले हमारे पास से उस रेट पे जो डिसाइडेड था, बट आज का आज हमारे को ही सेल कर दे, अंदर अंदर किसी को पता नहीं चलेगा, तो मैटर खत्म। वन मंथ फॉरवर्ड परचेज तो है ही, अब तू क्या करेगा बेटा, स्पॉट पे सेल कर देगा। कब? 15 मार्च को। क्या है 15 मार्च को उसका रेट, वो सब अपन लोग फाइंड करते हैं ना सर, आओ ना उसके लिए एक वर्किंग नोट 1 बना देंगे। आओ, so working note 1, calculation of sale spot as on fifteenth March, जो है मेरा ड्यू डेट।
जो है मेरा ड्यू डेट। समझे क्या तुम लोग भाई? भाई वन मंथ फॉरवर्ड परचेज ऐसा मेरे को नहीं चाहिए, ये परचेज नहीं करना है। अरे मत कर बाबा, ऐसा कर किसी को पता नहीं चलेगा, ऐसा कर तू परचेज कर ले और वापस हमारे को ही सेल कर दे, मैटर कैंसल क्लोज। ठीक है सर, चलो ये कर सकते हैं। जो भी अपना हिसाब होगा, जो भी डिफरेंस आएगा तेरा, प्रॉफिट भी तेरा, लॉस भी तेरा, सुख भी तेरा, दुख भी तेरा। वाह सर वाह। चलो, so calculation of sales spot as on fifteenth March क्या है, तो देखो इधर कस्टमर, कस्टमर सेल्स। अब इसका कैलकुलेशन कैसे करेंगे, अब इधर देखो, जो भी एग्जामिनर है भाई, आई मीन पेपर सेटर है भाई, बहुत ही बढ़िया है भाई, आई मीन जो क्वेश्चन सेटर है उसने अपने को यहाँ पे दिया है स्पॉट अप्रैल का, मई का, सब दिया है इंफॉर्मेशन। कहाँ जरूरत है अपने को इतना सारा इंफॉर्मेशन का भाई, अपने को क्या इंफॉर्मेशन का जरूरत है। ये देखो ऑन दिस डेट, कब, फिफ्टींथ मार्च को, ड्यू डेट के दिन, फिफ्टींथ मई को, on due date you are requested to cancel. On this date quotation is as follows, spot is 65.29 slash 2975. अब सुनो, अपने को calculation of spot rate find करना है। So customer sales bank buys बराबर है bank always buys at bid rate. Bid rate कितना है उसका बेटा जी, बिड रेट कितना है उसका स्पॉट का, 65.2900। सो 65.2900। अब मार्जिन भी दिया है। अब बच्चों को इसमें पता नहीं क्यों बहुत टेंशन आता है, सर मार्जिन ऐड करना है कि लेस करना है। लॉजिक दिमाग में एक बार लॉजिक कॉन्सेप्ट सेट हो गया ना, फिर बाद में आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि क्या होगा। अब सुनो, कस्टमर सेल कर रहा है, बैंक बाय कर रहा है। जब कस्टमर आप कोई चीज सेल करते हैं ना मार्केट में, से फॉर एग्जांपल मैं गया बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में, मेरे पास मेरे को दस शेयर सेल कर रहे हैं और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बोलता है दस परसेंट हमारा कमीशन लगेगा, तो मैं क्या करता हूं, दस शेयर, एक शेयर है पांच सौ रुपए का, तो पांच सौ इंटू दस, पांच हजार रुपए मैंने बेचा, बराबर है। कोई भी चीज जब मैं बेचता हूं तो मेरे पास पैसा आने वाला है, जब वो पैसा आने वाला है ना, सामने वाला अपना कमीशन डिडक्ट करके मेरे को देगा, समझ रहे हो। तो कस्टमर जब सेल कर रहा है तो अपन उसका मार्जिन उसमें से माइनस कर देंगे। कितना है उसका मार्जिन बेटा? It is zero point one percent. तो मार्जिन है जीरो पॉइंट वन परसेंट। तो देखो कितना आता है, it is sixty five point two nine into point one, sixty five point two nine into point one percent, and this is, तो अपन उसको बोलेंगे sixty five point two nine में मैं तेरे को बेचूंगा, बट जब मैं तेरे को पैसा दूंगा ना, मेरा मार्जिन कट करके दूंगा, समझ रहे हो। और सर रिवर्स हुआ तो जब वो आएगा तब वो भी बताऊंगा, बट ये लॉजिकली समझा, समझा sir. Point six point zero six five two nine, तो नेट उसको अपन लोग कितने में सेल करेंगे? Sixty five point two nine minus point zero six five two nine, and this is sixty five point two two four seven one. समझे क्या? हाँ समझे कि नहीं? बोलो ना यार, बोलो ना, बोलो ना, बोलो ना। Sixty two point sixty five point two two four seven हो गया, काम हो गया, खत्म। Yes that's it sir, sum complete. हाँ सम कंप्लीट। बस अभी अपने को जो लास्ट कैलकुलेशंस करने हैं वो फटाफट अभी अपन लोग कर लेंगे। तो इसमें क्या होता है पता है क्या? कैंसलेशन ऑन ड्यू डेट पे एडजस्टमेंट हो जाता है। क्या एडजस्टमेंट हो जाता है कि अगर सामने वाले का फॉरवर्ड परचेज था ऑन ड्यू डेट सेल करके उसको मैटर रफा दफा, उसका फॉरवर्ड सेल था ऑन द स्पॉट परचेज करवा के मैटर रफा दफा। समझे? डन है। इसको प्यार से एक्सचेंज डिफरेंस भी बोलते हैं, ठीक है। इसको आएगा आगे और क्लैरिटी के साथ, but just giving you an idea. Sum is done. So अब कस्टमर के एंगल से देखो, आ जाओ। कस्टमर आया, कस्टमर को अपन ने क्या बोला, सुन तेरा ऑलरेडी फॉरवर्ड परचेज का रेट तो है ही sixty five point three four five, तो तू परचेज करेगा एट द रेट sixty five point three four five पे, और सेल करेगा, बराबर है। जब परचेज करेगा माइनस सेल करेगा तो पैसा आया, कितने में, कितना आया, कमीशन बिमीशन माइनस करके 65.22, 65.2247, चार ही डेसिमल लो, ठीक है। तो क्या हुआ देखो, आपको 65 पॉइंट, ओ लॉस हो गया उसको 65.2247 का सेल है और बाय किया 65.3450 में, तो ये आ गया आपको लॉस, ठीक है, पर डॉलर, रुपीज लॉस पर डॉलर कितना, 0.1203 करके मल्टीप्लाई बाय कितने का था भाई पूरा डील, पूरा डील कितने का था, हेलो कितने का था, two lakh fifty thousand, so two lakh fifty thousand, तो कितना हुआ, लॉस हो गया rupees thirty thousand zero seventy five, thirty thousand zero seventy five, ठीक है। अब और एक चीज उसने बोली है क्या, flat charges, flat charges, flat charges by default होता है हंड्रेड रुपीज। क्या, हाँ अरे फेडाई का रूल है भाई, मैं क्या करूँ, plus flat charges rupees hundred, बस rupees hundred पर डॉलर पर डॉलर कुछ नहीं। सो टोटल लॉस कितना हो गया बेचारे का, हो गया total loss rupees three zero one seventy five. Sum complete. ओ, ये भी कंप्लीट हो गया लगता है। <laughs> ओके, सो समझ में आ गया। इसी के साथ होता है कंप्लीट अपना, अ, कैंसलेशन ऑन ड्यू डेट, ठीक है। चलो अब इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। सो ये देखो भाई चीजें होती जा रही है अपनी। कैंसलेशन ऑन ड्यू डेट हो गया, हो गया सर, हो गया, हो गया, हो गया। अब अर्ली कैंसलेशन कर लेते हैं, आ जाओ, लेट वाले सब एक साथ हो जाएँगे। तो अब आ जाते हैं अर्ली कैंसलेशन के ऊपर, ठीक है। ये सब का जो लॉजिक है एक साथ मैं तुम लोगों को बाद में लास्ट में लिखवा दूँगा, टेंशन नहीं लेने का आपको, ठीक है। चलो next is concept of early cancellation.
सेम ही चीज चलेगी, सो नॉट टू वरी। खाली इसमें तुम लोगों को चाहिए तो अपन लिख सकते हैं क्या हुआ, कैंसलेशन ऑन ड्यू डेट पे क्या हुआ, the customer is asked to take an opposite position of forward and close the deal by paying if loss or receiving if gain. खत्म। आओ अब कैंसिल, अर्ली कैंसिलेशन सिमिलर लाइंस के ऊपर है, आ जाओ फटाफट हो जाएगा इसके लिए ना। You as a banker entered into a 3 months forward contract with your customer and to purchase AUD Australian dollar 1 lakh at the rate of rupees 47.25. However, after 2 months, your customer comes to you and requests cancellation of the contract. On this date, quotation for AUD is as follows. Determine the cancellation charges payable by the customer. तो अब कस्टमर के एंगल से सोचना चालू। You as a banker enter into a 3-month forward contract with your customer to purchase AUD 1 lakh. तो बैंकर परचेज कर रहा है, मतलब कस्टमर सेल कर रहा है। सो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन 6। कस्टमर क्या कर रहा है, 3 मंथ फॉरवर्ड सेल कॉन्ट्रैक्ट में एंटर कर रहा है। 3 month forward contract with your customer, लिखते भी नहीं है ना शाणे लोग, अपने को इंटरप्रेट करवा रहे हैं लोग। Forward contract with your customer to purchase AUD 1 lakh. Bank purchase कर रहा है बेटा, अपने को सेल करना है क्या, AUD Australian dollar 1 lakh. Okay sir, 3 महीने का कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है।
तीन महीना यहाँ पे खत्म होता है, बट उसी के पहले कस्टमर आ जाता है और बोलता है सर हमारा डील कैंसिल हो गया है सर, अब हमारे को नहीं करना है ये कॉन्ट्रैक्ट कंप्लीट। तो बोला अरे यार ऐसे कैसे? बोला हाँ सर जो है वो है, कोई बात नहीं। After two months your customer comes to you and request for cancellation of the contract. So two month पे ये, ये इधर मैं लिख देता हूं भाई ड्यू डेट था, हेलो ये मेरा ड्यू डेट था, हेलो ये मेरा ड्यू डेट था, बट अर्ली कैंसल, आके बोलते हैं कैंसल कर दो, ठीक है। तब on this date quotation for AUD is as follows. Spot भी है, वन मंथ फॉरवर्ड भी है, क्या करवाओगे, क्या करवाओगे, क्या करवाओगे? अपन उसको बोलेंगे कि सुन भाई देख, अब जो हो गया सो हो गया, कैंसिल तो करना ही है अपने को, तो अपन ऐसा करते हैं तेरे को एक महीने बाद का, यहां पे तेरे पास तीन महीने बाद का सेल कॉन्ट्रैक्ट है, एक महीने बाद का परचेज कॉन्ट्रैक्ट ले ले तू। तो यहां पे ऑफसेट करने के लिए to offset bank will tell, समझे क्या, customer to buy one month forward purchase contract. Sir उससे क्या होगा, एक महीने बाद का कस्टमर के पास परचेस कॉन्ट्रैक्ट है, एक ही महीने बाद का कस्टमर के पास सेल कॉन्ट्रैक्ट है, समझे क्या? तो अब उसको आज की तारीख में क्या करना है, करेक्ट, उसको वन मंथ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ले लेना है। यहां पे उसने क्या किया था वो मैं लिखना भूल गया, तो लिख लेता हूं इधर at the rate forty seven point two five. समझे कि नहीं? बोलो, सच्ची बोलो, समझे सर? ओके ओके, अब ऑफसेट करना है। सो देखो इधर after two months customer enters into one month forward purchase. क्या आएगा सीन देखो जरा, Customer purchase, bank sell at the rate ask rate. देखो जरा कितना है वन मंथ फॉरवर्ड का, five two zero zero, forty seven point five two zero zero. बस मैटर क्लोज। सो अब देखो क्या हुआ, अब देखो क्या हुआ, कस्टमर परचेज कर, कस्टमर का सेल कॉन्ट्रैक्ट है, फॉरवर्ड सेल कितने का है भाई, 47.25। सेल करते हो तो पैसा आता है। फॉरवर्ड परचेज अभी अपन लोग ने एंटर कर ही लिया, पैसा जाता है 47.52। ओ ओ ये तो हो गया लॉस, लॉस पर एयूडी कितना, 47.25 माइनस 47.52 नेगेटिव डॉलर 0.27 मल्टीप्लाई बाय 1 लाख। तो this works out to how much, 1 lakh into 0.27, correct, rupees 27,000 loss to customer. ठीक है, so amount payable by customer to bank, ये वो है basically payable by customer to bank, rupees 27,000, matter close. Early cancellation भी डन। लेट कैंसलेशन वाला अभी अपन लोग कर ही नहीं रहे। अब आते हैं एक्सटेंशन पे, तो एक्सटेंशन ऑन ड्यू डेट और उसके बाद अर्ली एक्सटेंशन आ जाएगा, एक्सटेंशन बिफोर ड्यू डेट, ये दोनों कर लिया। उसके बाद जो भी है कैंसलेशन वाली चीजें देख लेंगे, ठीक है। सो अब आ जाओ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर। तो यहाँ पे भी क्या किया अपन लोग ने, वही किया, अंदर अंदर उसको सेटल करवा दिया, नो टेंशन, एक्सचेंज डिफरेंस। चलो आगे बढ़ेंगे गाइस, नेक्स्ट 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 चलेंगे। वैसे ये जो लिखा था इसकी, इसको बेसिकली बोलते हैं एक्सचेंज डिफरेंस। तो एज अ कॉन्सेप्ट कहीं पे लिखना आप लिख सकते हो, the above हम्म हम्म चलो शाबाशे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएँगे। Extension on due date. Concept extension on due date, ठीक है। अब सुनो क्या सीन है इसका, लॉजिकली क्या होता है एक्सटेंशन ऑन ड्यू डेट का। ऑन ड्यू डेट वो आके बोलता है कि मुझे कुछ टाइम बाद इसको एग्जीक्यूट करना है। सो मीनिंग क्या है इसका? Above concept means the customer wants to execute the contract at a later date. इसको बोलते हैं एक्सटेंशन। कैंसल नहीं कर रहा है वो, एक्सटेंशन कर रहा है। कैंसल नहीं कर रहा है वो, एक्सटेंशन कर रहा है। ठीक है, आइए क्वेश्चन के थ्रू करेंगे इसको सॉल्व। इजी है बहुत, डोंट वरी। जब हम हैं तो क्या गम है। अब Suppose you are a banker and one of your export customers has booked dollar one lakh forward sale contract. Exporter है तो वो तो सेल कॉन्ट्रैक्ट ही बुक करेगा, मतलब वो डॉलर सेल करना चाहता है, बैंकर बाय करेगा, ठीक है। With you at the rate of 62.52 and simultaneously you covered yourself. तो अपन लोग ऑफसेटिंग ट्रांजैक्शन कवर कर ही लेते हैं अपने आप को यार, फायदा ही रहता है उसमें। देखो ना, However, on due date, after 2 months, your customer comes to you and request for cancellation of the contract. Cancel, cancel, cancel. 2 महीने बाद आता है, बट खाली कैंसल नहीं है, also requests you for extension of contract by 1 month. तो पहले कैंसलेशन, तो कैंसलेशन का जो प्रोसीजर है, जो प्रक्रिया जो अभी अपन लोग ने सीखी है वो ही करनी है, एक्सचेंज डिफरेंस, और एक महीने के बाद का एक नया कॉन्ट्रैक्ट देना है। That's all you have to do in this situation. On this date, on this date, the quotation for US dollar in the market was as follows. Spot One month forward. Determine the extension charges payable by the customer assuming exchange margin of 0.1% on buying as well as selling. लो आपका दोनों काम यहाँ पे हो सकता है। आओ देखते हैं अभी सिचुएशन को समझते हैं। सॉल्व करना है कस्टमर के एंगल से, बस उतना ध्यान रखना। मैंने जब फर्स्ट टाइम ये सम पढ़ा था ना, मैंने ये पूरा सम सॉल्व कर लिया बैंकर के एंगल से। फिर मैं आंसर देखा, मैं बोला इतना शॉर्टकट देखा तो कस्टमर के एंगल से था। बैंकर के एंगल से थोड़ा और लंबा हो जाता है क्योंकि उसने कवर भी किया हुआ है अपने आप को। एनीवेज चलो ठीक है, कहानी को आगे बढ़ाएँगे बेटा। And we will write here illustration 7. Solution. चालू करें, चलो करें start. Suppose you are a banker and one of your export customers has booked. तो एक्सपोर्ट कस्टमर क्या करेगा? मैंने अभी बोला कस्टमर के एंगल से सब अपने को फाइंड करना है, तो कस्टमर क्या करने वाला है उसी से स्टार्ट करते हैं बेटा। कस्टमर क्या बुक करने वाला है? एक्सपोर्टर है बेटा, एक्सपोर्ट कस्टमर है, तो वो फॉरवर्ड सेल बुक करेगा अपने पास। क्या क्या बुक किया है उसने फॉरवर्ड सेल में? यूएस डॉलर वन लाख, ठीक है, at the rate for two months at the rate sixty five point five two, two months forward sale लिख देते हैं अपन लोग यहाँ पे। डन।
and simultaneously you covered yourself in the inter market. वो बैंकर के लिए बोला है, अपने को कस्टमर के एंगल से सोचना है तो ये लेना देना नहीं है अपने को फिलहाल। ये, ये, ये मैं कट कर देता हूँ क्योंकि कस्टमर के एंगल से सोचना है। However on due date after 2 months, ठीक है, मैंने इसको बैंकर के एंगल से सॉल्व किया हुआ है, क्या मजा आ गया था। तुमको चाहिए रहेगा सोल्यूशन तो बताना मुझे, दूं, बताऊँगा तुम लोगों को, मजा आ जाएगा। चलो, however on due date after 2 months मेरा कस्टमर आया, customer comes to you and request for cancellation of the contract. So extension on due date के लिए यहाँ पे अपन पहले लिख लेंगे 2 मंथ्स के बाद है ड्यू डेट, इस दिन आके वो बोलता है कैंसल प्लस एक्सटेंड। अच्छा, कितना एक्सटेंड करने को बोल रहा है वो? बाय 1 मंथ चलेगा। जब मेरे को यहाँ पे कैंसल करना है, ऐसा भूल जाओ कि एक्सटेंशन भी है, पहले खाली कैंसलेशन के एंगल से सोचो, खाली कैंसलेशन के एंगल से सोचो, मजाक नहीं कर रहा हूँ, इधर का इधर ही सम सॉल्व हो जाएगा। कैसे? आओ देखो दिखाता हूँ। इधर मेरा 2 मंथ फॉरवर्ड सेल तो है ही, इधर मेरा 2 मंथ फॉरवर्ड सेल तो है ही, कितने पे? 62.52 सेल है तो पैसा आने वाला है। अब वो क्या बोल रहा है कि इसको कैंसिल करना है। कैंसिल कैसे करते हैं? ड्यू डेट के दिन, ड्यू डेट के दिन वो आया है तो ऑपोजिट स्पॉट पे परचेज कर लेंगे। ड्यू डेट पे स्पॉट परचेस हो जाएगा। अब, अब, अब सुनो, कस्टमर परचेस करने के लिए आया है तो कहना है इसे बैंक सेल करेगा एट द रेट आस्क रेट। सही है, समझ में आया तुम लोग को? सो यहाँ पे देखो वर्किंग नोट के थ्रू ही बताता हूँ यार, अच्छा रहेगा। सो यहाँ पे पहले अपने को कैंसिल करना है। कैंसिल क्या रेट पे अपन लोग करने वाले बेटा? बेटा कैंसिल क्या रेट पे करने वाले हैं? So we will say due date पे वो स्पॉट परचेज करेगा बाय कस्टमर। मतलब देखो अभी समझो, लॉजिक समझो। कस्टमर परचेज मतलब bank sale at the rate ask rate.
At the rate ask rate. अब सुनो, क्या यार ये जो पेपर सेटर है ना, क्या ही गेम खेलता है। ये देखो कैसे उसने डाला है 62.72 स्लैश 62.68। ओ भाई साहब, आप हमको उल्लू ना बना सकते, हमको पता है ask is always greater than bid. आपने यहाँ पे उल्टा जानबूझ के किया है, हमारे को कंफ्यूज करने के लिए आपने उल्टा जानबूझ के किया है, हमको सब पता चलता है, समझे क्या तुम लोग? Very very important line. So therefore ask rate क्या है अपना 62.72, ध्यान रखना, ठीक है। अब, अब, अब मार्जिन का क्या करेंगे, मार्जिन का क्या करेंगे, मार्जिन करना ही ऐड 0.1%। अब सुनो, आप सेल कर रहे हो, सामने वाला परचेज कर रहा है, मैं 5000 रुपए का शेयर्स परचेज कर रहा हूं, मेरे को कमीशन देना है, तो वो 5000 में ऐड कर देगा 500 रुपया, 5500 मेरे को उसको देना पड़ेगा। ऐड मार्जिन 0.1%। लॉजिकली सोच के करो, बेटर रहेगा। बाकी फॉर्मेट में बता सकता हूं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो 62.72 प्लस 0.1%, 62.72 into 0.1% is 0.06272। कितना हो गया, कितना हो गया, 62.78272। ओके, अब इसको है ना राउंड ऑफ भी करते हैं, फिलहाल मैं वो सब में नहीं जा रहा हूं, मेरे को I want to keep it raw. Last में वो कुछ पॉइंट्स है वो अपन लिखेंगे, उसमें समझ जाएगा आपको। अब मेरा आ गया है ये स्पॉट परचेज, परचेज किया तो खर्चा हुआ लेस, कितने पे, 62.7827, ये है 52, इसको मैं 00 लेता हूं। हम्म, बोलो क्या आ जाएगा, 62.7827, वापस से लॉस 62.52 माइनस 62.7827, 0.2627 का लॉस इंटू एक लाख twenty six thousand two seventy.
हो गया, एक पार्ट हो गया, कैंसलेशन वाला पार्ट हो गया, ठीक है। अब मेरे को एक नया, अ, एक्सटेंशन का भी लेना है, तो आ जाओ उसके लिए वर्किंग नोट और एक एक्सटेंशन फॉर वन मंथ। अब सुनो क्या कर रहा है वो, स्टार्टिंग में वही करना है, वन मंथ फॉरवर्ड सेल ले लेना है उसको, one month forward sale, customer sale, bank buy at bid rate. एक महीने बाद का देखो जरा बिड रेट क्या है बेटा, one month forward bid rate 62.64, 62.64 हो गया, मैटर क्लोज। मार्जिन है सर, मार्जिन। अब सुनो, bank customer sale, bank buy, ध्यान से सुनना, जब बैंक कुछ बाय कर रहा है तो वो आपको पैसा देगा। अब जब वो आपको पैसा देगा तो वो पैसा माइनस करके देगा, तो इधर आ जाएगा minus at the rate 0.1%, point zero six two six four, ठीक है, तो sixty two point six four minus point zero six two six four, sixty two point five double seven three six. Matter close. जी हाँ, मैटर क्लोज। क्या पूछा है उसने देख लो अभी, उसने क्वेश्चन पूछा है डिटरमाइन द एक्सटेंशन चार्जेस 27260 जो भी था अपना, हो गया, and assuming exchange buying and selling, इसमें देखो बाइंग एंड सेलिंग दोनों आ रहे हैं, ठीक है। सो जब अगर ऐसे लॉजिकली तुम लोग को नहीं करना है, मैथमेटिकली करना है, तो फिर जब कस्टमर ने परचेज किया तो ऐड हुआ, जब कस्टमर ने सेल किया तो लेस किया। लिख लो भाई, मार्जिन ट्रीटमेंट, क्या है, ठीक है, कोई बात नहीं, margin treatment when customer sells, reduce, uh, हाँ, रिड्यूस मार्जिन, ठीक है, When customer purchases add margin. हो गया, हो गया, होने वाला हो गया। समझ में आ गया सब लोगों को गाइस? ठीक है। सो ये हो गया मेरा एक्सटेंशन ऑन ड्यू डेट बेटा, extension on due date simple है, कैंसल प्लस जो एक्सटेंशन वाला काम है वो करना है अपने को, वो है यहाँ पे। Last, I mean second last kind of question है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन भी है ये, बोलो, क्योंकि उसके बाद एक क्वेश्चन आएगा उसमें सारा कैंसलेशन वेंसलेशन का काम आ जाएगा। अब है एक्सटेंशन ऑन ड्यू डेट था, ये extension before due date, same same logic रहने वाला है, इसमें कोई अपने को एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना बेटा, टेंशन ही मत लेना आप लोग। एक्सटेंशन बिफोर ड्यू डेट बोलो, एक्सटेंशन बिफोर ड्यू डेट में क्या आएगा? करेक्ट, पहले ही वो आके कर रहा है तो इलस्ट्रेशन पे ही चालू करता हूं मैं सीधा। एट ऐसी आएगा सारा इलस्ट्रेशन कर रहे हो यार, लाइफ में कॉन्फिडेंस आ रहा है कि नहीं? बहुत सारा आ रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाशे शाबाशे शाबाशे, बहुत बढ़िया। चलो लेट्स स्टार्ट। सेम करना है, cancellation plus extension. Suppose you as a banker enter into a forward purchase contract, अपना फॉरवर्ड परचेज है, कस्टमर का सेल है। ये देखो, determine the extension charges payable by the customer, तो कस्टमर के एंगल से ही सोचना है। For US dollar 50,000 on 5th March with an export customer for 3 months <clears throat> at the rate 59.6. On the same day, you also covered yourself in the market 60.6025. However, on 5th May, your customer comes to you and requests extension of the contract to 5th July. On this date, which is 5th May, quotation कुछ ऐसा ऐसा था, margin 10.10% buying selling दोनों पे है, अपने को बताना है extension charges payable by the customer and the new rate to be quoted to the customer. जैसा बोला वैसा ही हो रहा है। आओ इलस्ट्रेशन 8। सो स्टार्ट होता है, सब वही बना लेते हैं पूरा। Suppose you as a banker entered into a forward purchase contract, मतलब कस्टमर फॉरवर्ड सेल कितना, फिफ्थ मार्च को 3 मंथ्स, ये है फिफ्थ मार्च का दिन, Forward sale 3 months, तो 3 मंथ्स फॉरवर्ड सेल। हम्म, चलो, customer fifth March third 3 month forward sale. आगे क्या बोलता है देखो जरा, freight at the rate 59.6 on the same day you also cover, तो बैंकर कवर कर रहा है उसका अपने को लेना देना है। फिफ्थ मई और customer comes to and request for extension to fifth July. ठीक है, फिफ्थ मार्च मतलब फिफ्थ मार्च से फिफ्थ अप्रैल, फिफ्थ अप्रैल से फिफ्थ मई, फिफ्थ जून को खत्म होने वाला था। इधर था ड्यू डेट फिफ्थ जून का, बट उसके पहले कस आ गया कस्टमर, आ गया कभी फिफ्थ मई को। क्या बोलता है, कैंसल प्लस एक्सटेंड। कितना एक्सटेंड, फिफ्थ जुलाई तक एक्सटेंड, फिफ्थ जुलाई। सर ऐसा डायग्राम एग्जाम में भी बनाया तो चौलबे, अरे चौलबे छोड़ो दौड़बे, बिंदास यार। कैंसल प्लस एक्सटेंड फिफ्थ जुलाई। फटाफट अभी इसको सब फटाफट सॉल्व करेंगे। अब देखो जब मेरे को इसको कैंसल करना है तो मैं क्या करूँगा, सुनो, 1 मंथ फॉरवर्ड सेल है, 1 मंथ फॉरवर्ड परचेज कर लूँगा, बात खत्म, बराबर है। सुनो, to cancel 1 month forward purchase, sorry 1 month forward sale, to cancel forward sale, ऐसे लिखते हैं उसको, तुम लोग के लिए लिखवा रहा हूँ ये सब ताकि तुम लोग रिवाइज करो तो याद रहे। To cancel forward sale due after 1 month we will do 1 month forward purchase today, that is fifth May. On fifth May अपने को चाहिए एक महीने के बाद का, सॉरी एक, अ, फिफ्थ जून का रेट्स। अब सुनो लॉजिक्स, लॉजिक्स को कभी नहीं छोड़ेंगे अपन, कुछ भी हो जाए।
सो कस्टमर को परचेज करना है bank sell at ask rate. देखो जरा क्या है आस्क रेट वन मंथ उसका two four two five, so fifty nine point two four two five, fifty nine point two four two five. अब मार्जिन, मार्जिन कितना है? Point one percent. Customer purchase कर रहा है, when customer purchases add margin, add zero point one percent margin, point zero five nine two four two five, ये आ जाता है fifty nine point three zero one seven. ठीक है, सो कैंसलेशन चार्जेस, ये तो फटाफट कैलकुलेट हो जाएगा। कैंसलेशन चार्जेस देखो, फॉरवर्ड सेल अपना फिफ्टी नाइन पॉइंट सिक्स पे है, फॉरवर्ड सेल, सेल मतलब पैसा आया फिफ्टी नाइन पॉइंट सिक्स पे, फॉरवर्ड परचेज जो अभी अपन लोग ने किया वन मंथ वाला fifty nine point three zero one seven, point three zero one seven, बोलो क्या आ जाएगा? ओ, ओ फायदा हो रहा है, ये तो गेन है, gain to customer payable by bank. खुश शांति, ये भी एक देखना था ना तुम्हारे को। लो बैंक गेन देगा भी कस्टमर को fifty nine point six minus fifty nine point three zero one seven point two nine eight three multiply by point two nine eight three multiply by one lakh है ना, फिफ्टी थाउजेंड है, 14915, ठीक है, डन। और फिर उसके बाद extension 2 months forward, 2 month forward ले लेंगे अपन लोग यहाँ पे, मई से जून, जून से जुलाई। So this will be 2 month forward sale. Extension 2 month forward sale, fifth May, fifth July. बोलो क्या आएगा 2 month forward? Customer sell, bank buy at the rate bid rate. Exam में भी लिखना, थोड़ा मेहनत करना है, बहुत अच्छा रहेगा। क्या है बिड रेट फिफ्थ जुलाई का? 59.63, 59.63। कस्टमर सेल कर रहा है, जब कस्टमर सेल करता है तो मार्जिन रिड्यूस। मैं तो आप लोग को लॉजिकली भी बता चुका हूं, फॉर्मेट के टर्म्स में भी बता चुका हूं। तो ये होता है point zero five nine six three. हम्म, ये आ जाता है 59.5704, ठीक है। सो उसने पूछा था ना क्या, new rate quoted to customer, new rate to customer, समझ गए? डन डन। तुम लोग समझ रहे हो एक बात, एक, एक, एक बहुत पॉजिटिव बात समझ रहे हो तुम लोग? देखो शुरू मजबूरी में किया था आपने ये लेक्चर, बट अब मजा आ रहा है, है कि नहीं? एक्सटेंशन ऑन ड्यू डेट भी हो गया, अर्ली एक्सटेंशन भी हो गया। बोलो क्या चाहिए आपको लाइफ में, कितना बचा है खाली? अब 1 2 3, मतलब ठीक है, अब एक सम, लास्ट सम बाकी है इंस्टीट्यूट का, वो सम कर लिया, हो गया अपना काम, उसमें ऑटोमेटिक कैंसलेशन भी आएगा एंड will be done. अब कहने का मतलब क्या है, 1 2 3 4 5 6, 6 सिस्टम अपने सॉल्व हो गए हैं, 6 सिस्टम अपने सॉल्व हो गए हैं। आपको बताना है अब तक कैसा लग रहा है, मजा आ रहा है ना? यही तो चाहिए। चलते हैं आप आखिरी एस्पेक्ट के ऊपर। जी हाँ, and that is automatic cancellation. मजा आ जाएगा इसमें तो।
एंड फाइनली आ रहे हैं अपन लोग the awaited, the most awaited, and that is the concept of automatic cancellation. Yes, you heard that right. क्या वर्ड लिखा है देखो, ऑटोमेटिक कैंसलेशन। देखना अभी मैं तुम्हारे को कुछ चीज रीड करवा रहा हूं, ध्यान से देखना, मॉड्यूल की चीज है। देखो जब लेट एक्सटेंशन करना था उन्होंने बोला रुक जाओ, हम ऑटोमेटिक कैंसलेशन के टाइम पे डिस्कस करेंगे। मैंने बोला ठीक है जी। फिर बाद में आया लेट कैंसलेशन, उन्होंने बोला रुक जाओ, ऑटोमेटिक कैंसलेशन के टाइम पे डिस्कस करेंगे। मैंने बोला ठीक है जी। लेट डिलीवरी की बात आई, उन्होंने बोला रुक जाओ, ऑटोमेटिक कैंसलेशन के टाइम पे डिस्कस करेंगे। तो ये ऑटोमेटिक कैंसलेशन आखिर क्या है? And now that is where we come to the last illustration of the chapter as per ICAI, जहां पे अपन सीखेंगे समझेंगे automatic cancellation. Let's start guys. बहुत अब मैनेजेबल लगेगा बिकॉज अपन लोग ने इतने चार पांच सम्स कर लिया ना, तो अपने को पता है स्वैप लॉस क्या होता है, अपने को पता है कि एक्सचेंज डिफरेंस क्या होता है, अपने को पता है इंटरेस्ट ऑन आउटले क्या होता है। एक जगह जब जमा हो तीनों, कौन? Interest on outlay, exchange difference, swap loss. आप समझ लो आप ऑटोमेटिक कैंसलेशन पे आ गए हो। तो इसका मतलब क्या होता है, कुछ ऐसा है, when the customer does not come on the due date, ठीक है, when the customer does not come on the due date, ठीक है, as per FDAI he is given 3 days to come and ensure that he can still manage to honor the contract. समझ रहे हैं आप लोग? तो फडाई आरबीआई कहता है, फडाई कहता है दैट अगर आपका ड्यू डेट हो गया है और उसके 3 दिन तक भी कस्टमर नहीं आया, then it stands automatically cancelled. बोलता है वो 3 दिन वेट करो आप प्लीज, 3 दिन तक अगर वो कस्टमर, पहले 15 दिन का टाइम हुआ था करता था, अभी उन्होंने 3 दिन का कर दिया है। And so if the customer, सुनना ध्यान से, if the customer does not come till 3 days after due date, the forward contract stands automatically cancelled. Sir cancel तो हो गया, बट हमारा क्या? बैंकर बोलेगा हमारा क्या, तुमको जो उस बंदे का उखाड़ना है उखाड़ लो, उसको इंसॉल्वेंट साबित कर दो, उसके पास से जो तुम लोग को प्रॉपर्टी लेना है ले लो। ऐसे कैसे भाग सकता है वो? बट तीन दिन का टाइम देना, तीन दिन के टाइम के बाद ऑटोमेटिकली कैंसिल करना। Forward contract stands automatically cancelled. But उसके पहले तक क्या, तीन दिन तक क्या, उसके लिए अभी अपन करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, जहाँ पे गाइस बहुत सारी चीजें अच्छे वाले कॉन्सेप्ट्स यूज होने वाले हैं। फुल फोकस के साथ, फुल कंसंट्रेशन के साथ अपन सब पढ़ेंगे इस क्वेश्चन को। Let's start. The importer booked a forward contract. याद रखना इंपोर्टर है तो इंपोर्टर क्या करेगा, परचेस कॉन्ट्रैक्ट करेगा कि सेल कॉन्ट्रैक्ट, परचेस कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि देखो इंपोर्टर है मतलब उसको पैसा भेजना है, उसको पैसा भेजना है, फॉरेन करेंसी भेजना है, तो उसके पास खुद के पास तो फॉरेन करेंसी होना चाहिए, नहीं है, इसीलिए तो वो बैंक के पास आएगा परचेस करने के लिए। क्या foreign currency with his bank on tenth April for US dollar two lakh, due on tenth June, due on tenth June at sixty four point four पे बुक कर लिया है, एंड बैंक ने अपना पोजीशन को कवर कर लिया है ऑन sixty at the rate sixty four point two eight. Bye bye bye, रुकना रुकना, लिखना चालू, लिखना चालू करेंगे अपन लोग, ध्यान देना सब लोग, ठीक है। सो कस्टमर आया बैंक के पास कभी, क्या डेट को, टेंथ अप्रैल को, ठीक है। कौन से बैंक के पास आया, बैंक एक्स के पास आके बोला उसको चाहिए importer booked forward contract, importer booked, ठीक है। सो कस्टमर को क्या चाहिए, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट परचेज, तो कस्टमर फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट परचेज करेगा। कितने टाइम का, ड्यू ऑन टेंथ जून, सो अप्रैल से मई, मई से जून, टू मंथ्स का, two months forward contract purchase किया कस्टमर ने। क्या रेट पे, एट the rate sixty four point four. Okay ठीक है, डन। बैंक ने भी बोल दिया डन, ठीक है। बैंक के लिए एक फॉरवर्ड सेल जैसा हो गया, बराबर, ठीक है। सो बैंक के लिए क्या हो गया, फॉरवर्ड सेल एट sixty four point four, done. कब से, दो महीना, डन। आगे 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 बढ़ेंगे। The bank covered its position in the market at 64.28. Covered its position मतलब क्या हुआ, कवरिंग का मतलब ऑफसेट कर दिया अपन लोग ने, ठीक है। क्या किया अपन लोग ने ऑफसेट, सामने और एक बैंक था, उसके साथ ऑफसेट कर दिया। चलो ऑफसेट कर दिया अपन लोग ने, क्या कर दिया, बैंक वाई के साथ ऑफसेट। समझे क्या, क्या रेट पे? यहाँ पे वो बैंक फॉरवर्ड सेल कर रहा है तो यहाँ पे वो बैंक वाई के साथ फॉरवर्ड परचेज करेगा at the rate, at the rate 64.28। ऐसा क्वेश्चन बोल रहा है, मैं नहीं। Done, 28। Continue. Exchange rate for the, uh, interbank market on 10th June and 13th June were as follows. ठीक है, exchange margin 0.1%, interest on outlay 12%. Importer requested on 14th of June, गलती हो गई है बेचारों से, माफ कर दो इनको, ये लिखना चाहते थे यहाँ पे थर्टींथ ऑफ जून, क्योंकि फोर्टीन्थ ऑफ जून को तो ऑटोमेटिकली कैंसिल हो चुका होगा। उसके बाद तुम अगर बैंक को दिखे, तुम्हारा कॉलर पकड़ लेके तुम्हारा पैसा ले लेगा, बोलेगा अभी कुछ नहीं, हमारे को जो भी नुकसान हुआ है तो जल्दी। तो एनीवेज ये है थर्टींथ जून, सो चेंज कर दो अपनी बुक में। Importer requested on thirteenth June for extension of contract with due date on tenth August. Okay, अब सुनो, ये ना एक्सपायर हो ही रहा था ड्यू डेट, ड्यू डेट आ ही गई थी। कब की ड्यू डेट थी? टेंथ जून की। बट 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 फडाई की वजह से अपन लोग ने एक्सटेंड किया, फडाई की वजह से अपन लोग ने एक्सटेंड किया। कितना एक्सटेंड किया? हाँ, ये इधर फडाई लिख देने का, ये फडाई की वजह से कितना? थर्टीन जून। और उसी दिन हमारा ये कस्टमर आ गया और आके हमारे से मांगा एक्सटेंशन। कितने टाइम का एक्सटेंशन मांगा? टेंथ अगस्त। तो दो महीना और, टेंथ जून के जगह पे जुलाई अगस्त, तो दो महीना और उसने मांगा आके थर्टीन जून को, सो एक्सटेंशन मांगा for two months, for two months which is August. मस्त एकदम, देखो दिख रहा है तुम लोगों को पूरा एकदम सिनारियो बन गया है अपने आँखों के आगे, सॉर्टेड। नेक्स्ट क्या बोला है देखो, rates to be rounded off four decimals in multiple of 0.0025। वो बोल रहा है तो बात ही खत्म फिर तो।
उसने बोल दिया ना zero point zero zero two five, तो फिर तो बात ही खत्म, ये आपको राउंड ऑफ करना ही है। ओके, अब एक पॉइंट है कि on tenth June bank swaps by selling spot and buying one month forward. ये मेरे को नहीं चाहिए, ये वो नहीं भी देता ना तो भी मैं ये करने ही वाला था, ठीक है। तो एनी which case ये पहले कर लेते हैं, फिर तुम लोगों को बताऊंगा ये लोग ने क्या बोला है, and it will match. Start करते हैं कैलकुलेशन ऑफ कैंसलेशन रेट के साथ, बट उसके पहले भाई साहब क्या आप लोग ने भी ये बना लिया है? देखो ये जब तक बनाओगे नहीं ना खुद से मेरे साथ साथ, तब तक कुछ मजा नहीं आने वाला है। Trust me, if book and pen is not with you specially for this sum, तो it is better कि आप बंद कर दो, because otherwise bouncer ही जाने वाला है, वो कंसंट्रेशन रहेगा ही नहीं, तुम कुछ भी कर लो। बुक पेन चाहिए मतलब चाहिए कुछ जगह पे, हाँ, बता रहा हूं, ठीक है। चलो लेकर आओ फटाफट या लिख लो, स्टार्ट। चलो अब कहानी को आगे बढ़ाएंगे बेटा, let's start. अब सुनना ध्यान से, पहला पूछा है उसने कैंसलेशन रेट और वो सब क्या है, वो बात की बात है, बट अभी थोड़ा है ना यहाँ पे सिस्टम को समझना पड़ेगा और सिस्टम खुद बनाना पड़ेगा अपने को। देखो सबसे पहला सिस्टम क्या बनेगा, बैंक एक्स जो है, सॉरी ये जो कस्टमर है ये ड्यू डेट को आया ही नहीं, ये ड्यू डेट को आया ही नहीं। अब इस दिन पे क्या होगा, सबसे इंपॉर्टेंट टेंथ जून का ही डेट है, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट है ना टेंथ जून का ही डेट है, क्योंकि देखो कस्टमर आया ही नहीं, अब अपन तो वेट करते रहे। बैंक वाई यहाँ पे है अपने साथ, फॉरवर्ड परचेज के लिए रेडी है, ठीक है। So see bank Y is waiting कि भाई मेरे पास कोई लेकर आएगा क्या, दो लाख डॉलर, दो लाख डॉलर का ही डील चल रहा है ना, अपन लोग ने वही नहीं लिखा, वाह वाह वाह, कि मेरे पास कोई दो लाख डॉलर लेकर आएगा। हम्म। कौन? बैंक एक्स। तो बैंक एक्स फोन करके बोलेगा बैंक वाई को, अरे यार वो कस्टमर आया नहीं। बैंक वाई बोलेगा वो मेरा प्रॉब्लम नहीं है, वो तेरा प्रॉब्लम है। बोलेगा अरे बट फेडाई रूल बोलते हैं ना तीन दिन तक वेट कर सकते हैं, वो कस्टमर के लिए, इंटर बैंक पे वो चीज नहीं चलता है, मुझे कुछ भी मत बोल, समझा, उल्लू मत बना, मैं पढ़ा है, मैं लेक्चर अटेंड किया है संकल्प सर को, समझे क्या। तो बैंक टू बैंक में वो फटाई रूल नहीं चलने वाला है। तो यहाँ पे ये बैंक वेट कर रहा है कि भाई हाँ, उसको फॉरवर्ड परचेज करना है ना, तो यहाँ पे हमारे कस्टमर ने फॉरवर्ड, हाँ, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट परचेज किया है, बैंक एक्स ने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट सेल किया है, यहाँ पे उसने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट परचेज दिया है बैंक वाई को। So bank Y is there waiting for bank X. Are we clear everybody? So अब बैंक एक्स ने बैंक वाई के साथ फॉरवर्ड परचेज का कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है guys, right? So bank Y बोलेगा boss I am sending you dollar two lakh at the rate sixty four point two eight, चलेगा तेरे को, भेज दूँ मैं? उसने बोला अरे भाई मैं क्या करूँगा उसका, मतलब क्या कैसे अपन लोग उसको करे, यार that is not my problem. तो bank Y will honour, inter bank में कैंसलेशन और वो सब का चांसेस है ही नहीं। सो बैंक वाई अपना ऑनर करने को आ रहा है, ठीक है। अभी क्या हुआ है उस दिन मैं यहाँ पे तुम लोगों को लिख के द-, दिखा देता हूँ। देखो कस्टमर ने क्या किया है, कस्टमर ने क्या किया है, एक यहाँ पे है ना समरी लिख देते हैं। कस्टमर ने क्या किया, फॉरवर्ड परचेज, कस्टमर ने क्या किया फॉरवर्ड परचेज, क्योंकि वो इंपोर्टर है तो इंपोर्टर को तो डॉलर परचेज करने की जरूरत लगती है। तो मैं लिखवा रहा हूँ ताकि तुम लोगों को कोई कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है ना। इतना सब परचेज सेल परचेज सेल में है ना हो जाता है कंफ्यूजन, टेंशन नहीं लेने का। हम्म, तो क्या बोला मैं, customer purchase dollar, bank X sell dollar, तो bank X to customer sell dollar, bank X to bank Y in inter market purchase dollar. तो बैंक एक्स बैंक वाई से परचेज करेगा, बैंक एक्स बैंक वाई से फॉरवर्ड परचेज करेगा, बराबर है। तो बैंक एक्स बैंक वाई से परचेज करने वाले, तो बैंक वाई आ गया डॉलर दो लाख लेके, बोला ले दो लाख डॉलर कर परचेज। उसने बोला अरे अब मैं क्या करूँ इस परचेज का, मेरा तो वो सामने वाला आया ही नहीं, वरना मैं तेरे से परचेज करके आगे सेल कर देता, कोई बात नहीं, वो मेरा प्रॉब्लम नहीं है। तो अब बैंक एक्स के पास जो आ गया है दो लाख डॉलर, उसका वो क्या करेगा, ऑन द स्पॉट मार्केट में सेल करेगा, समझे। तो ये जो फॉरवर्ड परचेज है इसको ऑफसेट करने के लिए वो क्या करेगा, स्पॉट सेल कब? टेंथ जून को। जब ये बैंक एक्स स्पॉट सेल करेगा तो क्या रेट पे करेगा? आ जाओ देखो टेंथ जून का डेट। अब ये सेल कर रहा है, इसका मतलब सामने वाला जो भी बैंक है वो बाय कर रहा है, बराबर है। स्पॉट सेल मतलब बैंक बाय, हाँ रेट निकालने के लिए at the rate bid rate कितना आया सर? 63.8। इधर लिख देने का 63.8। बहुत बड़ी बात है। प्लस, प्लस क्यों? क्योंकि सेल होता है कभी भी तो पैसा आया प्लस 63.8, एक नंबर। ओके, हिसाब क्लियर। बैंक वाई बाहर हो गया, बैंक वाई बाहर हो गया। बैंक वाई बोला कि चल भाई मैंने तेरे को मेरा, मेरा जो कमिटमेंट था, मेरे को तेरे को डॉलर 2 लाख देना था, मैंने तेरे को दे दिया, डन डन। तूने क्या किया उसका ऑन द स्पॉट सेल कर दिया, चल भाई मैं बाहर, बैंक वाई गया टाटा बाय बाय। अब बैंक एक्स सॉर्टेड लग रहा है, एटलीस्ट उसने बैंक वाई को निपटा दिया। अब वो बोल रहा है 3 दिन आराम, 3 दिन तक आया तो ठीक है वरना देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन सुनो, यहाँ पे बैंक वाई था तो बैंक एक्स को टेंशन नहीं था क्या कि भाई बैंक वाई से परचेस करो और कस्टमर को सेल करो। अब बैंक वाई तो उड़ गया, बैंक वाई तो अपना देके निकल गया और अपन ने ऑन द स्पॉट सेल भी कर दिया, अपन को रिस्क नहीं लेना है, अलाउड ही नहीं है फेडाई के लिए, तो फेडाई के हिसाब से तो। तो अब, अब अगर 3 दिन बाद कस्टमर आया और आके बोलता है कि मेरे को परचेस करना है डॉलर, तो मेरे पास तो है ही नहीं, मेरे पास तो है ही नहीं, तो मेरे को और एक, मेरे को और एक पोजीशन लेना पड़ेगा। 3 दिन के अंदर अंदर अगर मेरे पास कोई आता है तो मेरे को लेना पड़ेगा एक फॉरवर्ड परचेज का पोजीशन। तो मैं परचेज करके कस्टमर आया तो उसको बेच दूँगा। तो ये फॉरवर्ड परचेज अब मेरा कैंसिल हो गया है, अब मेरे को दूसरा फॉरवर्ड परचेज करना पड़ेगा, अब मेरे को दूसरा फॉरवर्ड परचेज करना पड़ेगा। समझ में आया? अब मेरे को यहाँ पे दूसरा फॉरवर्ड परचेज करना पड़ेगा। करेक्ट, स्वैप स्वैप करेक्ट। अब मेरे को दूसरा फॉरवर्ड परचेज करना पड़ेगा। कभी? टेंथ जून को। कब के लिए? 3 दिन के लिए। तो उन्होंने देखो एक दिया हुआ है स्पॉट जून, तो ये एक सेकंड, हाँ, उन्होंने देखो दिया हुआ है स्पॉट जून, अब कुछ नहीं दिया है तो समझ लेने का ये वो 3 दिन वाला ही है, ये 3 दिन वाला ही है कि भाई आज अगर आपको वो 3 दिन वाला बाद वाला अगर खरीदना है देन इन दैट केस क्या होगा। अच्छा वो लोग ने 13 जून का भी दिया हुआ है, ओ, okay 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 okay. उसने आपको थर्टींथ जून का भी यहाँ पे रेट दिया हुआ है, फिर बाद में टेंशन नहीं है। सो, अब देखो यहाँ पे कौन सा रेट लेंगे। सो, आज मैं खड़ा हूँ इधर टेंथ जून पे। सो, आज मैं टेंथ जून पे खड़ा हूँ। टेंथ जून के लिए मुझे खरीदना है तीन दिन बाद का फॉरवर्ड। सो मैं खरीद लूँगा ये थर्टींथ जून, ये थर्टीन जून का स्पॉट है, ये उस दिन का रेट है। ये मैं फॉरवर्ड खरीदूँगा तो ये हो गया, ये काइंड ऑफ फॉरवर्ड जैसा हो गया, फॉरवर्ड ऑफ थर्टींथ जून। बराबर। तो आज टेंथ जून को मैं थर्टीन जून का फॉरवर्ड खरीदूँगा। क्या रेट पे करूँगा? फॉरवर्ड परचेस, मेरे को परचेस करना है, मतलब सामने वाले को सेल करना रहेगा, एंड वाइस वर्सा। समझ रहे हैं आप लोग? Everybody, everybody has to focus यार। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा? टेंथ, ओ सॉरी सॉरी, यहाँ, यहाँ का रेट आएगा, यहाँ का रेट आएगा, यहाँ का रेट आएगा, यहाँ का रेट आएगा। हाँ, सो ये, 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 ये स्पॉट जून जो है ये कब का है? थर्टींथ जून का। सो मैं बोलता हूँ कि भाई ये मेरा टेंथ जून को मैं इधर खड़ा हूँ, मैं बैठा, मैं इधर टेंथ जून को खड़ा हूँ और मेरे को तीन दिन बाद अगर कोई कस्टमर आ गया तो तब का रेट फ्रीज करके रखना है, परचेज रेट। ठीक है, तो मेरे को परचेज करना है तो बैंक क्या करेगा? बैंक सेल करेगा। तो इधर लिख देने का फॉरवर्ड परचेज बैंक, अभी सामने वाला जो भी बैंक है, bank by sell at the rate ask rate. Ask rate देखो यहाँ पे क्या है, it is sixty three point nine five zero zero. So ये आ जाता है sixty three point nine five. Minus क्यों किया? क्योंकि परचेज है इसके लिए। सर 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 ये sixty three point nine five क्यों लिया बताता हूँ, आओ इधर देखो, आओ इधर देखो। मैं खड़ा हूँ टेंथ जून को और मुझे चाहिए, मुझे चाहिए थर्टींथ जून के लिए एक ट्रांजैक्शन। ठीक है, सो अब यहाँ पे ये, ये जो है ना, ये, ये थर्टींथ जून का ही दिया हुआ है सब इंफॉर्मेशन। ये जो इंफॉर्मेशन है ये तो थर्टींथ जून का रेट है हो गया। ठीक है, ये मेरा टेंथ जून को थर्टींथ जून का क्या रेट में मिलेगा, मतलब till thirteenth June. This is like see, this is thirteenth June का रेट, वो वाला जो है वो थर्टींथ जून का रेट है। ये, ये इसको बोलेंगे टिल थर्टींथ जून का रेट।
टिल थर्टींथ जून का। मतलब ग्यारह तारीख को आया तो भी, बारह तारीख को आया तो भी, तेरह तारीख को आया तो भी ये वाला रेट। ये जो रेट है ये क्यों नहीं लिया सर, ये क्यों नहीं लिया पहले बोल के? क्योंकि ये तो थर्टींथ जून का ही रेट है, ये तो थर्टींथ जून का ही शाम का रेट है मेरा। तो भाई वो ग्यारह जून को आ गया तो, बारह जून को आ गया तो, तो ये वो वाला रेट है, टिल थर्टींथ जून का रेट है, टिल थर्टींथ जून का रेट है। I hope समझ में आ गया होगा, राइट। सो ग्यारह बारह को अगर आता है वो तो ये वाला रेट एप्लीकेबल होगा। समझ में आई एवरीबॉडी, बात समझ में आई? वो तो थर्टींथ का ही रेट है, थर्टींथ शाम का रेट है, थर्टींथ एंड ऑफ डे का। उसके पहले तक का कुछ होगा तो वो तो ग्यारह को भी आ सकता है, बारह को भी आ सकता है, उसके लिए ये, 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 ये। समझ गए सर, समझ गए, समझ गए, शांति सर, ओके। तो अब आने दो उसको, ग्यारह को आने दो, बारह को आने दो, तेरह को आने दो, हम तैयार है हमारे सारे चीजों के साथ, वी आर रेडी। अब क्या हुआ देखो, थर्टींथ जून को मेरा भाई आ गया, थर्टींथ जून को मेरे करण अर्जुन आएँगे, मेरे करण अर्जुन आएँगे और मेरे करण अर्जुन आ गए। कब आ गए? थर्टींथ जून को आ गए। So importer requested on thirteenth June for extension of contract with due date on August tenth. अब, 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 अब इधर थर्टींथ जून को जब आएँगे तब क्या-क्या होगा वो अब अपने को यहाँ पे सॉल्व करके दिखाना है। उसमें पहली चीज उसने बोली है, बताओ what is going to be the cancellation rate. Cancellation rate के बारे में वो अपने से पूछ रहा है। तो चलो आओ बताते हैं कैंसलेशन रेट क्या होगा, पहले खुद समझ लेते हैं फिर उसको भी बताएँगे। सिंपल है ये, अब तुम लोग को ये सब में टेंशन नहीं आएगा, I can tell you. Oh I think कुछ प्रॉब्लम हो गया, जस्ट अ मोमेंट। अब यहाँ पे देखना कि कैंसलेशन रेट में क्या सीन होगा। सुनो, मेरा जो कस्टमर है वो थर्टींथ जून को आएगा। On thirteenth June the customer will go to bank and say I want to cancel and extend करना है and extend the contract. तो क्या होगा एफए सिचुएशन में? एफए सिचुएशन में क्या होगा? बोलो बोलो, टेल टेल।
जिस दिन मुझे कैंसिल करना है, सुनो, जिस दिन मुझे कैंसिल करना है वो थर्टींथ जून है। सो मैं बोलूँगा okay that is that is open contract will be cancelled. कैसे? Open contract will be cancelled by offsetting it with opposite with opposite contract, by offsetting it with opposite contract. अब कौन सा कॉन्ट्रैक्ट ओपन है, ध्यान से समझना, मैं अभी रैंडमली कैंसिल कर रहा हूँ। देखो ये कैंसिल हो गया है, यस सर, बराबर क्या नहीं, यस सर, वो कैंसिल हो गया है, ठीक है। अ, मेरा स्पॉट सेल इसी के सामने ये कैंसिल हुआ था, यस सर, ठीक है सर। फिर अभी मेरा ओपन में <clears throat> कौन सा है, सो कैन आई से ये मेरा फॉरवर्ड परचेज ओपन है। बैंक, बैंक के नजर से देखो, बैंक के नजर से देखो तो बैंक क्या बोल रहा है, मेरा ये फॉरवर्ड परचेज ओपन है अभी मेरा इधर यहाँ पे, इसको मेरे को क्लोज करना पड़ेगा। कैसे क्लोज करूँगा मैं परचेज को, परचेज को मैं कैसे क्लोज करूँगा? करेक्ट, सेल के थ्रू क्लोज करूँगा, बराबर के नहीं? सो स्पॉट सेल के थ्रू मैं मेरे ओपन को क्लोज कर दूँगा। So therefore forward purchase open transaction, कौन सा भाई इसका ओपन, सॉरी यहाँ पे ये, ये वाला इसका ओपन है, सॉरी, ठीक है, ये वाला इसका ओपन है, इसको अपने को पहले क्लोज करना पड़ेगा। तो फॉरवर्ड परचेज कस्टमर का ओपन है, बराबर है, फॉरवर्ड परचेज कस्टमर का ओपन है, तो अपने को उसको बेचारे को क्लोज करना पड़ेगा। हम्म, sixty four point four forward purchase open है उसका, तो अभी उसको सेल करके क्लोज करना पड़ेगा। एक बात ध्यान रखना, अभी अपने को कस्टमर के एंगल से सोचना है, ठीक है। सो ध्यान रखने का, अब forward purchase open transaction of customer, इतना सारा चीज है कि स्वाभाविक है कि अपन थोड़ा भटक जाए, बट नो वरीज। अब अपने को किसके एंगल से सोचना है, कस्टमर के एंगल से। कस्टमर का आया अपने पास तेरह जून को, तो उसको अपन लोग बोलेंगे सुन भाई तेरा पहले है ना एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट परचेज ओपन है, उसको पहले क्लोज कर दे, उसको पहले क्लोज कर दे, तो तेरा ये वाला जो भी ट्रांजैक्शन है क्लोज कर दे। सो अब अपने को कस्टमर के एंगल से सोचना है, cancellation rate from angle of customer लिख लो।
From customers angle, ठीक है। अब कस्टमर के एंगल से क्या सीन है देखो, forward purchase open transaction of customer कितना है, 64.4, ठीक है। Offset with spot sale, offset with spot sale. अब आ जाओ कब का, थर्टींथ जून का स्पॉट सेल। सो क्या होगा इसमें, customer sell bank buy at bid rate. Bid rate क्या है थर्टींथ जून का स्पॉट का, थर्टींथ जून का बिड रेट क्या है स्पॉट का, 63.68, तो 63.68, this is your cancellation rate. ये स्पॉट सेल है प्लस ये परचेज है माइनस, ये माइनस, ये इधर plus, and finally we will get, and finally we will get क्या, देखो परचेज किया है 64.4 में, सेल किया है 63.68 में, सो कहना इसे लॉस हो गया कितना, माइनस जीरो पॉइंट सेवन टू का loss, multiply by dollar two lakh का गेम चल रहा है, मल्टीप्लाई बाय डॉलर टू लाख, ये हो गया total loss one lakh forty four thousand. But एक चीज अपन भूल गए यहाँ पे, मार्जिन, मार्जिन भी तो आएगा। सो जब ये स्पॉट सेल करेगा तो मार्जिन भी लगेगा। तो चलो आप मार्जिन भी कैलकुलेट कर लेते हैं। सो इधर अपन क्या करते हैं बताइए क्या, इसको इधर अलग से कैलकुलेशन सिखा देते हैं। तो अपन बोलेंगे भाई 63.68 तो है ही, और मार्जिन है 0.1% का। कस्टमर सेल कर रहा है, जब भी कस्टमर सेल करता है तो मार्जिन माइनस होता है, माइनस पॉइंट वन परसेंट। तो कितना हो गया देखो जरा, तो 63.68 माइनस पॉइंट वन परसेंट, 63.6163।
63.6163। अब डायरेक्टली 61.63 नहीं लिख सकता क्योंकि क्वेश्चन बहुत स्पेसिफिकली बोला है rates to be rounded off to decimals of 0.0025। तो सुनो 61.610025, तो 6125 बाजू में है, 50 बाजू में है, 75 बाजू में है। यस, तो 75 बाजू में ना, 12 के डिस्टेंस पे, 50 13 के डिस्टेंस पे। सो यहाँ पे अपन लोग क्या ले लेंगे, 63.6175, ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा राउंडेड ऑफ। ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए, आग का दरिया है और डूब के जाना है। 63.6175, समझे? बस अब थोड़ा सा इधर चेंज आ जाएगा, लॉस तो अभी भी है ही। तो 63.6175 माइनस 64.4 माइनस, uh, 0.7825 इंटू 2 लाख, ये आ गया मेरा फाइनल लॉस, या इसको बोलेंगे कैंसलेशन चार्जेस, बराबर ना, cancellation charges rupees one lakh fifty six thousand five hundred. आहा, दिल खुश हो गया, दिल खुश हो गया मेरा, बता रहा हूँ मैं आपको। अब बाकी सब चीजें एकदम आराम से हो जाएगी। ये आ गया मेरा इधर कैंसलेशन रेट जो उसने क्वेश्चन में पूछा था, एंड ये आ गया मेरा, ठीक है, एंड ये आ गया मेरा कैंसलेशन चार्जेस। डन। अब नेक्स्ट समझेगा क्या क्या हुआ यहाँ पे, ठीक है। कस्टमर के एंगल से सोचना है, कस्टमर के एंगल से। 2 मिनट के लिए बीच में मैं भी भटक गया था। ये फॉरवर्ड परचेज ये वाला देख के, ये वाला नहीं, ये वाला फॉरवर्ड परचेज ओपन, कस्टमर का जो फॉरवर्ड परचेज ओपन है उसको क्लोज करना है। इसके लिए मैंने लिखवा दिया यहाँ पे, टेंशन नहीं लेना आपको। From customers angle, on 13 June the customer will go to the bank and say I want to cancel the and extend the contract. Open contract will be cancelled by offsetting with opposite contract. Open contract किसका? Of customer. लिखो।
Open contract of customer. अब शांति, ठीक है, ठीक है sir, done. Okay, next third part पे अभी देखो, सुनो, मजाक मजाक में फर्स्ट एंड सेकंड हो गया भाई। कैंसलेशन रेट, अमाउंट पेबल मतलब कैंसलेशन चार्जेस, कैंसलेशन रेट और अमाउंट पेबल मतलब कैंसलेशन चार्जेस। अब स्वैप लॉस, स्वैप लॉस है ना, मैं आप लोगों के लिए बहुत इजी कर चुका हूं स्टार्टिंग में ही, तो अभी टेंशन होना ही नहीं चाहिए। ये है स्वैप लॉस, इस इंसान के टाइम पे नहीं आने की वजह से, इस इंसान के टाइम पे नहीं आने की वजह से ये दो चीजें हुई है। सिंपल, ये आपका स्वैप लॉस में जाएगा। ड्यू डेट को उस इंसान के नहीं आने की वजह से ये दो चीजें हुई है, वरना ये होता ही नहीं, बराबर है। सो आ जाओ लिख लो स्वैप लॉस। एक रिवर्स ऑफ, एक अपन लोग ने क्या किया, reverse of interbank transaction, उसमें भी वही किया था, बराबर है, बाय टेकिंग स्पॉट पोजीशन, तो वो एक हो गया, और दूसरा taking new position if customer comes, right. So मेरा यहाँ पे देखो रिवर्स ऑफ इंटरबैंक ट्रांजैक्शन में क्या किया मैंने, स्पॉट सेल 63.8 पे, तो यहाँ पे मैंने स्पॉट सेल किया, यहाँ पे मैंने स्पॉट सेल किया कितने में, प्लस 63.8 में, हाँ, ध्यान रखना। हम्म, और यहाँ पे स्पॉट परचेज किया। तो, तो सर ये स्पॉट सेल और स्पॉट परचेज के लिए आपने मार्जिन को एडलेस नहीं किया क्योंकि इंटरबैंक है। यहाँ पे ये, ये बैंक एक्स जो है ना, ये, ये ट्रांजैक्शन कर रहा है, और बैंक जब ट्रांजैक्शन करता है इंटरनली कोई मार्जिन नहीं लगता है, बता रहा हूं मैं आपको बस। तो ये यहाँ पे आ जाएगा 63.8 एंड दूसरा 63.95, दूसरा 63.95, taking new position if customer comes, तो फॉरवर्ड परचेज 63.95, तो लॉस है ये, swap loss per dollar minus point one five into दो लाख, सो टोटल स्वैप लॉस दो lakh into point one five, thirty thousand.
बस सर वाह मजा आ गया। समझे तुम लोग? मैं भी समझा। अच्छी बात है, अच्छी बात है सर। अब इंटरेस्ट ऑन आउटले, ये भी एक अपना ही गेम है, इसका भी इंटरेस्ट ऑन आउटले का भी, ये भी मजा आएगा अभी। अब सुनो, इंटरेस्ट ऑन आउटले, इसको कुछ अलग कलर से मेरे को करना पड़ेगा यार, कितना कलर ढूंढू तुम्हारे लिए भाई, ग्रीन कलर पकड़ता हूं इसके लिए। चलो हम्म, चलो अब देखो मेरा पैसा कितना अटका उस दिन पे। ये रहा। उस दिन हुआ क्या, सुनो ना भाई, उस दिन क्या हुआ कि मेरे को फॉरवर्ड परचेज था, करना ही पड़ा परचेज। बैंक वाले तो लेकर आ गया डॉलर टू लाख, बोला नहीं परचेज करना ही पड़ेगा आपको, अपना तो ट्रांजैक्शन हुआ और इंटर बैंक में ऐसा कोई, अ, कैंसलेशन का तो सिस्टम ही नहीं है, ठीक है, तो बाय किया मैंने, बट ऑन the spot मैंने सेल भी कर दिया, तो उसकी वजह से मेरा पैसा कितना अटका वो मेरे को यहाँ पे देखना है, एंड वो पैसे के ऊपर मैं इंटरेस्ट चार्ज करूंगा। जी हाँ, so interest on outlay of funds, interest on outlay of funds, ठीक है, कितना है interest on outlay of funds, तो इधर देखो, हम्म, ठीक है ना, ये थोड़ा सा कई बार ट्रिकी लगता है स्टूडेंट्स को, बट आ जाएगा, don't worry. Real transaction क्या हुआ है ड्यू डेट के दिन पे, रियल ट्रांजैक्शन क्या हुआ है, रियल में मैंने फॉरवर्ड परचेज किया है, रियल में मैंने स्पॉट सेल किया है। सर ये फॉरवर्ड परचेज 63.95 भी है, सुनो वो 63.95 का मेरा रियल पैसा थोड़ी जा रहा है, मेरा रियल पैसा थोड़ी है, वो तो मैंने खाली बुकिंग किया है, बुकिंग का तो पैसा नहीं है, यहां पे मेरा रियल पैसा जा रहा है, समझे क्या? देखो आज वो अर्ली डिलीवरी था, उसमें भी अपन लोग ने इंटरेस्ट ऑन आउटले कैलकुलेट किया था। आओ देखो मैं आपको बताता हूं, देखो रियल, मेरा रियल पैसा कहां पे जा रहा है ना, उधर ही मेरे को प्रॉब्लम है। मैं इसको भी हाईलाइट करता हूं, देखो यहाँ पे इसको हाईलाइट करता हूं मैं, ये मेरा इंटरेस्ट ऑन आउटले आएगा क्योंकि ट्वेंटी एट्थ नवंबर को मेरे को एक्चुअल में डॉलर वन लाख परचेज करना पड़ा और सामने सेल करना पड़ा। समझ रहे हो क्या तुम लोग? मेरे को देखो यहां पे हमारा जो एक्स आया था ना, भाई, हाँ मेरा कस्टमर था, कस्टमर को अपने को बेचने का है मिस्टर एक्स को, बराबर है, तो उस वो आ गया लेके एक लाख डॉलर, तो अब वो एक लाख डॉलर लेकर आ गया तो मेरे को परचेज करना पड़ा, परचेज करके ऑन the spot cell करना पड़ा, रियल ट्रांजैक्शन हुआ है और उसकी वजह से मेरा पैसा अटक गया। कितना? 65.4 माइनस 65.22, अठारह हजार मेरा ऐसे ही तो आया था। इधर गया भाई, ये देखो अठारह हजार कैसे आया था, इधर लिख लेते हैं वो भी यार, 65.4 माइनस 65.22 इंटू बराबर है। यहाँ पे भी अब मेरा interest on outlay of funds real जो मेरा पैसा अटक रहा है उसके ऊपर आएगा, and that is that green part, forward purchase and spot sale, forward purchase and spot sale. कितना है देखो, फॉरवर्ड परचेज 64.28 पे, स्पॉट सेल 63.8 पे। Real inflow outflow on due date, money stuck on account of that, on account of that. Hmm. तो purchase forward, sale spot, purchase forward कितने पे हुआ? 64.28, सेल 63.8, 64.28, 63.8 प्लस माइनस, तो जाना ही है पैसा, तो कितना गया? 63.8 माइनस 64.28 माइनस 0.48 मल्टीप्लाई बाय 2 लाख, कितना हुआ? 96,000। ये पैसा स्टक हुआ है इंटू 12% याद रखना। कितने टाइम के लिए स्टक हुआ ये पैसा मेरा? कितने टाइम के लिए स्टक हुआ ये मेरा पैसा? अरे भाई 3 दिन के लिए। 3 दिन बाद तो आ गया ना अपना कस्टमर। समझे क्या? समझ रहे हो? ये मेरे को 64.28 तो मेरे को करना ही था, अगर ये 3 दिन पहले आ जाता तो उसके साथ ही मेरा डील हो जाता, बट वो नहीं आया, तो इसके लिए ये 3 दिन के लिए मेरा पैसा अटक गया। तो ये 64.28 मेरे को तभी देना ही था, कोई टेंशन नहीं है। So multiply by 3 days, 12% multiply by 3 by 365, 360 भी करो चलेगा। ये आता है रुपीज 96, interest on outlay rupees 96। वाह, ओके। फिर क्या बोला है देखो जरा, न्यू कॉन्ट्रैक्ट रेट। अब सुनो, यहाँ पे एक्सटेंशन हुआ है, so new contract rate extension वाले के लिए आ जाएगा, सिंपल है। New contract rate for extension period. सुनो, टेंथ अगस्त को वो आया, I mean sorry, हाँ, वो आया थर्टींथ जून को और बोला कि मेरे को अगस्त में क्लोज करना है, ठीक है। अच्छा, उसका क्या था, फॉरवर्ड परचेज था, तो वो परचेज करेगा, बैंक सेल करेगा, तो it will be at, uh, ask rate. तो आस्क रेट देखो कितना आता है, यस it is इसका 64.25। देखो वो क्या बोला कि थर्टींथ और जून को वो आया और दो महीने का उसको एक्सटेंशन चाहिए। अब यहाँ पे इन्होंने लिखा है for due date on tenth August, so interpretation ये वाला भी जा सकता है, बट आईसीएआई ने लिया है 64.25, अज्यूमिंग that अगर वो थर्टीन जून को आया है तो वहाँ से दो महीना थर्टीन अगस्त तक वो उसको एक्सटेंड करेगा। सो थर्टींथ जून थर्टीन अगस्त तक वो उसको एक्सटेंड करेगा। सो उसने स्टार्टिंग में क्या किया था, फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट परचेज किया था कस्टमर ने, बस वापस वही करेगा वो, तो उसको तो अभी नया वही करना है ना। सो वो क्या करेगा, forward contract purchase, customer purchase, bank sell at ask rate, ठीक है। तो बोलो क्या आएगा, 64.2500, ठीक है। कस्टमर ने परचेज किया है, एड मार्जिन 0.1%, तो 64.3143, उसको राउंड ऑफ करने का 64.3143, 43 के बाजू में 50 है, तो इधर लिखने का rounded off to 64.3150 new contract rate. क्या बात है सर, क्या बात है, what a सम यार, what a sum. And last में अपने को बोला भाई टोटल कितना खर्चा हुआ बेचारे कस्टमर का, बता देते हैं सर, वो भी बता देते हैं उसको, ठीक है, क्लियर है। So last total cost of customer. तीन दिन लेट आने का और तीन दिन लेट आने का कॉस्ट है बेचारे को, इतना बेयर करना पड़ा। सबसे पहले तो वो कैंसलेशन चार्जेस का, दूसरा स्वैप लॉस का, तीसरा इंटरेस्ट का। अब याद रखना, इसमें जब कैंसलेशन होता है और स्वैप गेन हुआ ना, एक पैसा नहीं देंगे उसको, वो सब लिखवा दूंगा मैं लास्ट में, don't worry. चलो सब इंटरेस्ट 96 रुपया गया। अच्छा, स्वैप लॉस का 30,000 and 156 500. Finally, the answer is rupees 186 nine five ninety six. Rupees 186 596. समझे एवरीबॉडी? मजा आया? कितना मजा आया चलो बताओ। बहुत सारा, मेरे को भी बहुत सारा। अब तुम लोग देखोगे तो सारे ICAI के मॉड्यूल के क्वेश्चंस हो चुके हैं, बधाई हो। एंड अगर तुम्हारे को चाहिए, अभी देखो यहाँ पे सब चीजें अपनी मार्क भी कर सकते हैं अपन कि यार सब हो गया। स्टार्ट किया था कुछ देर पहले और अब चैंपियन बन चुके हो आप ये सब में। कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है? Done. FATE OF FORWARD CONTRACT, FATE OF FORWARD CONTRACT, easy. अब बस इसको एक फॉर्मेट में डाल देंगे एंड I think फिर प्रॉब्लम जरा भी नहीं होना चाहिए, है ना? क्या बोलते हो? एक एक करके पहले एक लेंगे अपन डिलीवरी अंडर द कॉन्ट्रैक्ट, उसका फॉर्मेट बना लेंगे। कैंसलेशन अंडर द कॉन्ट्रैक्ट, उसका एक format, extension of the contract, उसका एक फॉर्मेट। जो अपने को जनरल पॉइंट्स मिला कि भाई गेन हुआ तो किस सिचुएशन में पास होगा कस्टमर को, नहीं होगा, वो सारी चीजें अपन लोग यहाँ पे लिस्ट डाउन कर लेंगे तो हो जाएगा अपना काम। ओके, चलो अभी मैं लेते जाऊं एक एक करके, वापस से तुम लोगों को रिवाइज करना है, सुन लो पूरा लेक्चर बार बार लगातार, so that you are clear with all of the things. Plus मैं लिखवाते जाऊंगा पॉइंट्स भी, जब मैं अभी फाइनल एक पूरा कंक्लूसिव वो बना रहा हूं तो बनाते जाऊंगा। ये नोट शेयर होंगे आपके पास, so you don't have to worry at all. Done, great job guys. चलो भाई, तो अब सारे केसेस हो गए हैं एंड अब अपन कॉन्फिडेंट हो गए हैं इस चीज के लिए, इस, इस पार्टिकुलर कॉन्सेप्ट के लिए।
Right, this is where we ended the last illustration. सारे ICAI के इलस्ट्रेशन। फिर मैंने देखो कुछ चीजें सब लिखी है, मैंने तुमको जैसे बताया कि मैं एक एक चीज लिखवाऊँगा, मैंने लिखी भी है, बट उससे भी बेटर है जब अपने पास सफलता की चाबी Magic बुक है तो अपने को टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है। जहाँ पे मैंने डायग्रामेटिकली एक एक कॉन्सेप्ट को यहाँ पे तुम लोग के आगे लिखवाई दिया। एक बार चाहिए तो मैं तुम लोग के साथ इसको क्रॉस कनेक्ट करवा देता हूँ, so that you will be confident. So FATE OF FORWARD CONTRACT, last कुछ मिनट्स एंड अपना एक क्विक रिवीजन भी हो जाएगा, जो अपन ने सम्स किए हैं उसका भी एक रिकैप हो जाएगा। तीन चार ऑप्शंस है, delivery, cancellation, extension, roll over. As such उसके ऊपर कोई सम है नहीं तो उसको फिलहाल साइड पे रख सकते हैं, बट, बट, बट मैंने सब कवर कर लिया है ताकि तुम लोग को एग्जाम में कभी कुछ भी आए you should be able to manage it. Roll over का मतलब तो बता दो सर। रोल ओवर का मतलब उस दिन पे वो आएगा और बोलेगा आज नहीं चाहिए, एक महीने बाद चाहिए। सर एक्सटेंशन जैसा ही हुआ ना, काइंड ऑफ। सो अब आ जाओ फर्स्ट डिलीवरी के ऊपर। डिलीवरी में तीन पॉसिबिलिटीज है। Delivery on due date, no tension, जो अग्रीड रेट है उस हिसाब से बात खत्म हो गया, अग्रीड रेट के ऊपर बात खत्म हो गया, नो टेंशन। सेकेंड है अर्ली डिलीवरी। हाँ, फर्स्ट अपन लोग ने जो क्वेश्चन, जो एक तगड़ा वाला क्वेश्चन था, वो अपन लोग ने काइंड ऑफ अर्ली डिलीवरी का ही किया था। ये देखो क्या, क्या फोटो बना था, हाँ, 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 राइट। तो ये था अपना अर्ली डिलीवरी वाला सिचुएशन। सो इसमें अपन लोग ने दो चीजें कैलकुलेट करना सीखा था। एक कि भाई देखो जो भी अपना बात है, फडाई बोलता है कि उस दिन पे जब भी वो अर्ली डिलीवरी के लिए आया, if customer comes early give him as per the original rate decided, दिया। बट साथ में दो चीजें यहाँ पे उसके पास से रिकवर करवा लो, एक स्वैप लॉस और दूसरा इंटरेस्ट ऑन आउटले। अब लॉजिकली देखो स्वैप लॉस क्या है। जो येलो में हाईलाइट किया है वो मेरा स्वैप लॉस है, जो येलो में हाईलाइट किया है वो मेरा स्वैप लॉस है। तो देखो मेरे को 28 नवंबर जब वो मेरा कस्टमर आया, हाँ 28 नवंबर जब वो मेरा कस्टमर आया तो फेडाई ने बोला है नहीं तुम्हारे को उसको एग्जीक्यूट करना ही पड़ेगा। तो वो मेरे पास आया, अ, एक लाख डॉलर लेके। क्या था भाई इस सिचुएशन में, अपन लोग ने फॉरवर्ड परचेज किया था शायद बैंक ए ने, बराबर। तो वो एक लाख डॉलर लेके आया और उसने मुझे एक लाख डॉलर दे दिया। अब मैं इसका क्या करूँ, बट फडाई ने बोला ना, दिलनाज ने बोला ना कि लेना है तो लेना है, वही प्राइस पे एग्जीक्यूट करना है, ठीक है कर दिया। अब मैं इसका क्या करूँ, मैं ऑन the spot इसको सेल कर दूँगा, because वो जल्दी आया मेरे को ये सेल करना पड़ा, समझ रहे हो। अदरवाइज तो मेरे पास कवर था, फॉरवर्ड कवर, बट वो अब यूज नहीं कर सकता, मेरे को तो आज इसका डिसीजन लेना है और आज की तारीख में मेरे को तो आइडिया नहीं था वो आने वाले, बट आ गया, कोई बात नहीं, बेच दो। तो एक मैंने उसको स्पॉट पे बेच दिया, बराबर है। और दूसरा और एक फॉरवर्ड का मैंने ट्रांजैक्शन किया, फॉरवर्ड परचेज का मैंने और एक ट्रांजैक्शन किया। सो ये दो जो चीजें की है मैंने उसको बोलते हैं स्वैप डिफरेंस।
तो ये फॉरवर्ड परचेस का मुझे क्यों करना पड़ा? क्योंकि क्योंकि भाई दो महीने बाद बैंक बी के साथ तो मैंने फॉरवर्ड सेल का अरेंजमेंट किया हुआ है, तो वो बैंक बी तो आ जाएगा, बोलेगा चल भाई चल फॉरवर्ड सेल कर मेरे को। मैं उसको फॉरवर्ड सेल कहाँ से करूँगा जब मेरे पास ही नहीं होगा? कोई बात नहीं, फॉरवर्ड परचेज कर लो। तो ये दोनों चीज मुझे करनी पड़ी because वो जल्दी आया, and that is what happened. So देखो मैंने क्या किया था पता है, अर्लियर मेरा जो सिचुएशन था एंड उसके हिसाब से मेरे को अभी मेरा डिसीजन लेना पड़ा। अब देखो मैंने बुक के थ्रू, Magic book के थ्रू कितना आप लोगों को देखो सिस्टमेटिकली बता दिया है कि अर्लियर आपने पहले क्या किया था सर, हम लोग ने ना पहले सेल डॉलर फॉरवर्ड किया था एज अ कवर। सच्ची में क्या, देखो ना सर, ये देखो इधर दिखेगा आपको बेटा, ये देखो दिखेगा, फॉरवर्ड सेल किया था हम लोग ने पहले, फॉरवर्ड सेल किया था हम लोग ने पहले, ठीक है। अब अगर मैंने फॉरवर्ड सेल किया था, बराबर है, अर्लियर, अब मेरे को उसकी वजह से क्या करना पड़ा, एक तो फॉरवर्ड परचेज करना पड़ा और दूसरा स्पॉट सेल करना पड़ा क्योंकि वो अचानक से आ गया मेरा भाई। ये देखो, सो इसको मैंने यहाँ पे प्रेजेंट भी कर दिया है। Now buy dollar forward and sell in spot, ये बाय किया, इसका माइनस, ये प्लस, और इससे मुझे पता चलता है, ये दोनों से मुझे पता चलता है गेन हुआ है या लॉस। समझ गए sir. And opposite, earlier buy dollar forward, now sell dollar forward and buy in spot. बस यही होता है आपका स्वैप डिफरेंस। दूसरा, interest on outlay of funds. इसमें देखो वर्ड मैंने क्या यूज किया है, प्राइम लेंडिंग रेट लेना है फॉर कैश ट्रांजैक्शन, क्योंकि मेरा कैश कितना स्टक हो गया है। सो ये देखो, ये भी अपने को यहाँ से ब्लू से पता चलेगा। ऑन द स्पॉट वो आया तो मेरे को उसके पास से मतलब लेना, उसको मेरे को, अ, 65.4 पे 1 लाख डॉलर खरीदना ही पड़ेगा मेरे को, क्योंकि वो आ गया है जल्दी। तो कटाई बोलता है सामने मैं बेच दूँगा, मेरा पैसा कितना अटका, 18 पैसा, 18,000। बस यहाँ पे वही चीज लिख लिया। वो कैश ट्रांजैक्शन आपको ऑन द स्पॉट देखना पड़ेगा उस क्वेश्चन में, and you will get it early delivery. समझ में आ गया। फिर आते हैं कैंसलेशन के ऊपर। अब कैंसलेशन में क्या होता है, ऑन ड्यू डेट आया अगर वो कैंसलेशन के लिए तो, तो टेंशन नहीं है ज्यादा, क्योंकि difference between contracted rate and cancellation rate. Cancellation rate क्या होता है, ओरिजिनल जो रेट है उसका रिवर्स एक्शन। आओ अपने ही एग्जांपल में देख लेते हैं। सो आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, कहां पे मेरा कैंसलेशन, कैंसलेशन। तो कैंसलेशन में क्या करते हैं, देखो रीजन कुछ भी हो सकता है, बट कैंसलेशन में करना क्या है, a customer in this case importer, he will require foreign currency in future. ठीक है, सो अपने कस्टमर को चाहिए 1 मंथ फॉरवर्ड परचेस, अब आया कस्टमर और बोलता है कैंसिल करो, तो हमारे को क्या करना पड़ा, उसका फॉरवर्ड परचेज था, हमारे को स्पॉट में सेल करना पड़ा। रिवर्स ट्रांजैक्शन बेसिकली कैंसलेशन में करना होता है। Reverse action of original contract, original contract क्या था, forward purchase, reverse action in spot, reverse action in spot. और बेटा उसी को है ना, उसी को है ना एक्सचेंज डिफरेंस बोलते हैं। Difference between original transaction with customer and now offsetting with interbank due to cancellation request. तो अभी स्पॉट में मैं उसको कैंसिल कर रहा हूं, बस यही कैंसलेशन का जो है इसको बोलते हैं एक्सचेंज डिफरेंस, एक्सचेंज डिफरेंस। तो कैंसलेशन हुआ ऑन ड्यू डेट, तो क्या करना है बेटा, एक्सचेंज डिफरेंस। अर्ली कैंसलेशन हुआ तो भी एक्सचेंज डिफरेंस तो आएगा ही, कोई टेंशन नहीं है उसमें, ठीक है। सो यहां पे अपने को अर्ली कैंसलेशन में सेम ओरिजिनल जो था उसको रिवर्स करवाना है और कैंसिल हो जाएगा। और इसके लिए ना मैंने एक एग्जांपल भी दे दिया है नीचे ही, ताकि तुम लोगों को टेंशन ना हो। सर क्या एग्जांपल देखो, original contract if customer buy cancel by forward sell, क्योंकि वो जल्दी आ गया। तो अब क्या हुआ समझो, ठीक है ना, उस बंदे का कस्टमर बाय कर, वो बंदा मेरे पास कस्टमर, मैं बैंक हूं, कस्टमर आने वाला है और बाय करने वाला है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब मेरे को उसको कट करने के लिए फॉरवर्ड सेल ले लूंगा, तो जिस दिन वो आएगा एक्चुअल में उसके बाय के सामने मेरा फॉरवर्ड सेल रेडी है, ऑफसेट होके जीरो हो जाएगा, समझे। Original contract customer sell cancel by forward buy. देखो ये सब चीजें सॉल्व करके रियल में मजा आता है। मैं कितना भी फॉर्मेट कुछ भी बता लूं, it is going to be end of the day solving part. ये देखो early cancel to offset bank will tell customer to buy 1 month forward purchase contract. Forward sale था, अब उसने बोला है कि भाई अब एक सामने परचेज लेके रख, तो हिसाब सेटल, हिसाब सेटल, राइट। सो ये रहा, customer enters into a 1 month forward purchase, ये रहा फॉरवर्ड परचेज एंटर किया उसने, दैट्स इट। एंड ये रहा उसका एक्सचेंज डिफरेंस। फिर बाद में आती है बात, अ, ऑटोमेटिक कैंसलेशन का। तो ऑटोमेटिक कैंसलेशन का तो अपन लोग देख ही रहे भाई, एक्सचेंज डिफरेंस भी आ जाएगा उसमें, तो सब आ जाता है, स्वैप गेन लॉस भी आ जाएगा, इंटरेस्ट ऑन आउटले भी आ जाएगा। बट याद रखना after 3 working days of maturity date. Extension same, cancel at spot rate like cancellation on due date. Extension and cancellation is same, just that second step इसमें आता है book new contract, book new contract, book new contract, book new contract, खत्म।
बाकी it is same as cancellation. समझ गए? Extension is same as cancellation. नीचे खाली एक स्टेप टू में बुक न्यू कॉन्ट्रैक्ट। कैंसलेशन मतलब अब वो बोल रहा है नहीं हो पाएगा, नहीं इंपोर्ट हो रहा है, नहीं एक्सपोर्ट हो रहा है, तो जो आपका पोजीशन है उसको स्क्वायर ऑफ करना, इसी को बोलते हैं बेटा कैंसलेशन। जो आपका पोजीशन है उसको स्क्वायर ऑफ करना। तो यहाँ पे देखो फॉरवर्ड सेल था, ऑफसेट करेंगे फॉरवर्ड बाय से, उसी दिन वो कैंसिल ही हो जाएगा automatically, as good as difference customer bear करेगा, हो गई बात खत्म। तो ये सारा फॉर्मेट आप लोगों के पास रेडी है गाइस Magic book के थ्रू, टेलीग्राम पे सब चीजें शेयर की हुई है, राइट। एक दो पॉइंट है इसमें जो मेरे को आपको बताना है। यस, ये है फ्लैट चार्जेस, ठीक है। A fixed amount is charged by the bank, usually 100, बोला तो लेने का वरना नहीं, फ्लैट 100 खत्म। दूसरा, if delivery is not on due date there is default by customer. अगर ऑटोमेटिक कैंसलेशन वाला केस हुआ तो फिर we are very strict on customer, loss customer he bear करेगा, प्रॉफिट बैंक रखेगा। ऑल अदर केसेस जो भी है गेन लॉस कस्टमर को बांट दो, वो खुश रहेगा। डन डना डन डन। इसी के साथ होता है अपना ये fate of forward contract complete. कभी भी आपको फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम हो, illustration of ICAI all done, आपको कभी भी प्रॉब्लम हो just come back to this video, listen it once twice and हर एक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। एग्जाम के पहले जरूर करके जाना क्योंकि एग्जाम में ये आता है, जी हाँ, तो ऑप्शन में ना छोड़ना, बराबर से करके जाना। कैसा लगा कमेंट करके बताओ। डेफिनेटली ये एग्जाम टाइम पे आप लोग ये नोट्स रिफर कर सकते हो मेरा, अ, Magic book का, बहुत मस्त क्लासिक शॉर्टकट में दिया है। फटाफट सम को साइड में रखने का, Magic book को साइड में रखने का, कंफर्म करते जाने का, कॉन्फिडेंस आ जाएगा एग्जाम के लिए। बाकी एग्जाम तक टाइम है, सुनते रहो दो तीन बार। Let me know how was the session, right? Do share it with your friends और juniors who may need it, जिनको लग रहा है कि फेट ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अच्छी तरह से करना है, प्लीज उनके साथ शेयर करना, will be of great help from all of you if you have liked it, right? बाकी आपको क्या चाहिए, the comment box is open. कैसे लग रहे हैं sessions, revision lectures and question and answers and everything, do let me know. And, uh, yes, मिलते रहेंगे। Time for me to say hasta la vista. Stay happy, stay smiling, stay positive. Signing off, CA Sankalp Kanstiya. Take care. Bye bye.